हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आकाश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो आज हम बात कर रहे हैं अपने herbal drug technology की द मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो के बारे में। अब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसमें हम बात करेंगे अपने पूरी herbal drug technology की यूनिट फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक के सभी टॉपिक्स के बारे में। देखा जाए एक तरह से तो पांचों यूनिट का हमारा एक ओवरव्यू हो जाएगा, एक पूरा रिवीजन टाइप हो जाएगा। तो अगर जो लोग पहली बार भी अगर इस वीडियो को देखेंगे ना herbal drug technology के बारे में, तो उनको भी एक पूरा आइडिया लग जाएगा कि हमारी पांचों यूनिट में क्या और कैसे है। बाकी जो लोग रेगुलर वगैरह देखते हैं वो तो बड़े आराम से पास वगैरह हो ही जाएंगे। बाकी इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने टू मार्क्स के सभी क्वेश्चंस के बारे में, जो हमारे यूनिट मतलब यूनिट फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक के सभी क्वेश्चंस हैं, और इसमें साथ में जो हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनमें जो टू मार्क्स वाले आए थे वो सभी के सभी इसमें इंक्लूडेड है। और ये टू मार्क्स वाले क्वेश्चन आपको शॉर्ट लॉन्ग सभी में आपकी हेल्प करने वाले। तो बस इतना कहूँगा कि वीडियो को आप पूरा देख जाएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा मेहनत वाली वीडियो है, पूरा का पूरा टाइम इसी में लग गया। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, एक हज़ार लाइक का सिर्फ रखते हैं। चलो यहाँ पे आप स्टार्ट करते हैं। बाकी चलो इसका पहला क्वेश्चन है वो आप ही लोग के साथ शुरुआत करते हैं। तो कमेंट करके आप बताओ कि what do understand by herbal drug technology. ये मैं आपको पहले भी वीडियोस वगैरह में बता चुका हूँ, तो वैसे तो डेफिनेशन लिखी है, लेकिन आपको कमेंट करके बतानी है कि what do understand by herbal drug technology, comment करके बताओ। हमारा जो सेकंड क्वेश्चन आता है इसके अंदर हमारे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं, सात आठ हैं, और ये सभी के अंदर भी कुछ सब पार्ट्स हैं, तो इन सबको मैं यहाँ बताने वाला हूँ और ये सारे के सारे एग्जाम वगैरह में कई बार आते हैं। तो यहाँ पर आता है डिफाइन हर्ब। तो हर्ब्स हमारा क्या होता है? तो अगर हम इस वर्ड को देखें तो हर वर्ड हमारा जो है लैटिन वर्ड आया है, जिसका मतलब होता है ग्रास, यानी कि ग्रीन स्टार्क, यानी कि कोई भी जो हमारा प्लांट वगैरह होता है तो ग्रीन वाला पार्ट है उसको हम यहाँ पर हर्ब बोलते हैं। तो अगर यहाँ पर डिफाइन करें तो it consist of a entire plant और any part of plant such as leaves, flower, fruit, seeds, stem, wood etcetera which is use in the various form for their medicinal purpose. यानी कि इसमें सिंपल है कि कोई भी मान लो एक पौधा है, प्लांट है, या उस प्लांट का कोई भी पार्ट, अंदर का एक पार्ट भी ले सकते हैं। जैसे हमारा कोई प्लांट है पूरा, उसकी लीव्स हो गई या फूल हो गया या कोई फल वगैरह हो गया, ऐसा कोई भी हम पार्ट ले लेंगे जो हमारा मेडिसिनल पर्पज की तरह हम उसको यूज़ कर सकते हैं, तो वो हमारे यहाँ पे कहलाता है हर्ब्स कहलाता है। और हर्ब्स में एग्जाम्पल हमारे हो गए तुलसी हो गई, नीम हो गई, लीव्स हो गई। तो ये हमारा हो गया डिफाइन हर्ब्स में आ गया। अब इसी के अंदर हमारा आता है सेकंड की डिफाइन हर्बल मेडिसिन। तो हर्बल मेडिसिन को हम जो है हर्बलिज्म और फाइटो मेडिसिन भी बोलते हैं। हर्बलिज्म हमारा हर्ब से मिलकर बना इसलिए आ गया, और फाइटो मेडिसिन इसलिए आया क्योंकि फाइटो मतलब होता है प्लांट, यानी कि ये ऐसी दवाइयां हैं जो हमारे किसी प्लांट्स के द्वारा हमको मिल रही हैं, इसीलिए इनको हम जो है हर्बल मेडिसिन या हर्बलिज्म या फिर हम फाइटो मेडिसिन नाम से भी जानते हैं। बाकी इसको डिफाइन कर सकते हैं कि this consist of a medicinal plant और any part of plant usually in crude form which है मेडिसिनल वैल्यू। यानी कि सिंपल है कि यहाँ पर कोई भी हमारा एक ऐसा प्लांट है या उस प्लांट का कोई भी ऐसा पार्ट है जिसको हम एज अ मेडिसिनल वैल्यू की तरह यूज़ कर रहे हैं, यानी कि मेडिसिनल पर्पज में हम उसका यूज़ कर रहे हैं, वो हमारा हर्बल मेडिसिन कहलाती हैं। सिंपल देखा जाए जैसे तुलसी हो गई तो तुलसी की पत्तियाँ वो हमारी एज अ कफ सिरप में हम यूज़ कर सकते हैं, या तुलसी को डायरेक्ट चबा भी लेते हैं कप वगैरह में, या चाय में डालकर हम कभी कभी पी लेते हैं, काढ़ा वगैरह बहुत लोगों ने बनाया होगा कोरोना के टाइम पर। तो ये सब चीज़ें हमारी हर्बल मेडिसिन के अंदर आ जाती हैं। तो देखा जाए हर्बल हर्ब ये सारे के सारे कनेक्टेड वर्ड हैं, थोड़ा थोड़ा माइनर सा डिफरेंस है, आप चाहो वो भी ना लिखो तब भी सारी डेफिनेशन इसमें चल जाएंगी। तो आप लिख सकते हो कि दिस मेडिसिनल प्लांट, ऐसे मेडिसिनल प्लांट है हमारा ये जो बेसिकली क्रूड फॉर्म है। क्रूड फॉर्म इसलिए लिख दिया जिससे ये हमारे नेचुरल और प्लांट फॉर्म में आ जाए।
तो ये हो गए हमारे हर्बल मेडिसिन। सिंपल बोल सकते हो कि ऐसे हर्ब्स जिनको हम एज अ मेडिसिन यूज़ करें वो हमारे हर्बल मेडिसिन हो गए, जो हमने हर्ब अभी पढ़ा था। अब एक क्वेश्चन आया था ए के टी में पिछले साल कि अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ बताओ कि ये मतलब हर्बल मेडिसिन क्या होती हैं। तो according to W H O herbal medicine is a practice, एक मतलब एक तरह से ये प्रैक्टिस बोल देते हैं ना कि डॉक्टरी को भी हम प्रैक्टिस बोल सकते हैं। तो it is a practice which include herbs, इसके अंदर हर्ब्स हमारे आ जाते हैं, जो भी है हर्बल मटेरियल आ जाता है, हर्ब्स के बने हुए कोई मटेरियल है, हर्बल प्रिपरेशन आ जाते हैं कि हर्ब्स का यूज़ करके हमने कोई प्रिपरेशन तैयार कर लिया, या कोई भी हमारा फाइनली जो प्रोडक्ट बन गया होगा जिसके पास क्या होगी, एक्टिव इंग्रीडियंट का पार्ट होगा। एक्टिव इंग्रीडियंट मतलब जिसके पास मेडिसिनल वैल्यू हो। जैसे मान लो आपको पता है कि मान लो पूरा तुलसी का जो पौधा है, अब उसका जो मेन पार्ट अगर हमको चाहिए कफ सिरप की तरह, तो हम क्या यूज़ करेंगे, उसकी लीव्स यूज़ करेंगे। वही यहाँ पर है कि अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ ये है कि हर्बल मेडिसिन हमारी वो चीज़ है जो हमारी या तो हर्ब है, या हर्ब के द्वारा कोई मटेरियल है, या हर्ब की बने द्वारा कोई प्रिपरेशन है, या फिर पूरा का फाइनलाइज हमारा हर्बल मटेरियल है जिसके पास क्या है कि कोई भी मेडिसिनल वैल्यू है। जो ऊपर मतलब था वही यहाँ मतलब है, बस डेफिनेशन का तरीका बदल गया है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर यहाँ क्वेश्चन एक बन के कभी आ रहा था कि health benefits of herbal medicine, यानी कि हर्बल मेडिसिन के क्या फायदे होते हैं। तो हर्बल मेडिसिन के मैंने एग्जाम्पल लिखे हैं और उसके यहाँ पर फायदे आपको दिख जाएंगे। जैसे गार्लिक है, तो गार्लिक के बेसिकली बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं, बाकी यूज़ में देखा जाए तो ये डायबिटीज़ में, अल्सर में, एपिलेप्सी, हाइपरटेंशन, इन सब में ट्रीट करने में हेल्प करता है। तुलसी को देखा जाए तो ये कफ में हेल्प करता है। मिंट को देखा जाए तो इनडाइजेशन और आईबीडी यानी कि इन इरिटेट इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम नाम से ये हमारी जो बीमारी आती है उनमें हेल्प करता है। बाकी हमारा फेनल सौंप हो गया जो हमारा कार्मिनेटिव की तरह वर्क करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह वर्क करता है। तो ये सारी चीज़ आप पहले से जानते हो, मेडिकोलॉजी मेडिकम आप बहुत अच्छे से पढ़ चुके हो, तो इन सब में ये हमारे हेल्प करते हैं। तो इस तरह आप हेल्थ बेनिफिट और हर्बल मेडिसिन को लिख सकते हो। बस देखो यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर थोड़े से रीजनिंग टाइप और लॉजिकल क्वेश्चन आ जाते हैं, तो बस आपको ये देखना है कि आप इसके अंदर क्या लिख सकते हो और उसको आपको लिख के आना है, खाली बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो ये हमारे हो गए यहाँ पर क्वेश्चन। अब हमारा इसमें थर्ड आता है सब पार्ट जो हमारे सेकंड क्वेश्चन का है कि डिफाइन हर्बल ड्रग प्रिपरेशन। तो देखो सिंपल लिख सकते हैं कि दीज आर दोज प्रिपरेशन, ये हमारी ऐसी प्रिपरेशन है, प्रिपरेशन मतलब कोई भी चीज़ जो हमने बनाई है, which are basically obtained from a herbal material, मतलब ये ऐसी प्रिपरेशन है जिसको हमने हर्बल मटेरियल के द्वारा जो है बनाया हुआ है। अब कौन कौन सी प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमारी एक्सट्रैक्शन हो गई, मैसरेशन हो गई, डिस्टिलेशन हो गई। अब ये एग्जाम्पल के लिए जैसे आप देख रहे होगे, या मान लो नीम है, तो नीम को आपने एक्सट्रैक्ट वगैरह करके उसका जो पानी वगैरह आपने निकाल लिया फाइनली, और वो आप उसको एज ए एंटी बैक्टीरियल की तरह यूज़ कर रहे हो, तो वो हमारी एक्सट्रैक्शन के द्वारा आपने निकाल लिया। डिस्टिलेशन के द्वारा आप बहुत चीज़ें निकालते हो। तो इस तरह यहाँ पर हम क्या करें कि जो हमारे हर्ब्स पार्टिकल हैं या हर्ब के जो प्लांट है उनको हम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं या उनमें कोई भी मैसरेशन डिस्टिलेशन करके और उसके द्वारा जो हम फाइनली प्रोडक्ट हमारा बना रहे हैं वो प्रोडक्ट हमारा कहलाता है हर्बल ड्रग प्रिपरेशन कहलाता है। अब ये हमारा पाउडर फॉर्म में हो सकता है, कोई भी एक्सट्रैक्ट हो सकता है जो मैंने बताया, कोई ऑयल हो सकता है यानी एसेंशियल ऑयल वगैरह हो सकते हैं, टिंक्चर मतलब होता है मिक्सचर हो गई दो तीन चीज़ों का एक साथ हो सकता है, या कोई जूस हो सकता है। तो ये हमारे हर्बल ड्रग प्रिपरेशन कहलाते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारा एलोवेरा जूस हो गया, तो एलोवेरा जूस आपको पता है ड्रिंकिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। फिर कुछ एलोवेरा के फेस वॉश वगैरह भी आते हैं, मामा अर्थ के आते हैं, वो शायद आयुर्वेदिक वगैरह होते हैं। तो इस तरह के एग्जाम्पल आप बड़े आराम से बना बना के लिख सकते हो। फिर तुलसी का कप सिरप हो गया, तो टलसी कप नाम से आता है, एक कप सिरप आता है जो तुलसी के पत्तियों वगैरह से बना होता है। तो इस तरह आप ये लिख कर यहाँ पे आ सकते हो। फिर फोर्थ क्वेश्चन इसमें आता है डिफाइन गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। तो जी ए पी ये क्या चीज़ होती है? तो देखो नाम से समझो क्या है, गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। तो एग्रीकल्चर आप जानते हो खेती, प्रैक्टिसेस मतलब किसी चीज़ को करने को हम प्रैक्टिस बोल देते हैं। अब गुड मतलब होता है अच्छी, तो इसमें क्या करेंगे कि it is a collection of specific and good method applying to the agriculture for the production of safe, qualitative, healthy and useful crops, food and medicinal product. तो इसमें बेसिकली क्या कर रहे हैं कि हमने दो चार तरीके पकड़ लिए। जैसे मान लो आपको कोई काम करना है, ठीक है, सिंपल समझो, चलो एग्जाम्पल समझ लो, लेट करो कि यहाँ पर आपको कोई काम करना है, लेट करो यहाँ पे पॉइंट है और आपको गिनने ये कितने हैं। तो एक तरीका है कि आप ऐसे गिन लो वन टू थ्री फोर इस तरह करके गिनोगे टोटल सोलह निकलेंगे। लेकिन एक तरीका है कि आपने देखा इस रो में चार, आपने देखा इस रो में चार, आपने क्या दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, आपने निकाल दिया कि हाँ भाई ये सोलह है हमारे। तो यहाँ पर आपने एक अच्छा मेथड उपयोग करके आपने बहुत काम को क्या कर दिया, आसान कर दिया और इफेक्टिव कर दिया और स्मार्ट वर्क किया। वही होता है हमारा जी ए पी कि इसके अंदर आपको क्या करना है कि कुछ अच्छे अच्छे मेथड जो होते हैं उनको आपको कलेक्ट करके और उसके द्वारा आपको खेती करनी है, यानी कि एग्रीकल्चर करनी है। और जो वो खेती करनी है उसके बाद क्या होना चाहिए कि आपकी जो भी क्रॉप हो या जो भी आपकी फार्म वगैरह है वो आपकी क्या हो, सेफ हो, क्वालिटेटिव यानी कि आपकी क्वालिटी एक नंबर हो, हेल्दी भी होनी चाहिए, यूजफुल भी होनी चाहिए, फूड एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट ये सारी चीज़ आपके मतलब अच्छे होने चाहिए। तो ये आपकी होती है जी ए पी यानी कि गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। आप अच्छी तरह से जो है खेती यहाँ पे कर रहे हो। उसके बाद इसी जीएपी के अंदर हमारा एक टर्म आता है बायोडायनेमिक एग्रीकल्चर, जो भी कई बार आता था। देखो मैंने यहाँ क्वेश्चन के अंदर भी क्वेश्चन जो भी पॉसिबल क्वेश्चन है वो मैंने सारे दिए हैं, जिससे आपका एक तरह से रिवीजन हो जाए। तो ये बायोडायनेमिक एग्रीकल्चर बोल सकते हैं कि it is a method of farming, ये हमारा एक फार्मिंग करने का मेथड है which main aim is to treat the farm as a living system. यानी कि जैसे आप अपने बच्चों को, आप अपने घर वालों को, भाई बहनों को ट्रीट करते हो, उसी तरह यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो आपकी खेती है उसको आपको ऐसी तरह ट्रीट करना है जैसे वो भी आपका कोई लिविंग बींग्स हो या वो आपका दोस्त हो। अब जैसे करना है यहाँ पे, तो एक तरह से आपको यहाँ पे क्या है स्पेशल ध्यान देना हर चीज़ के ऊपर, उनकी सॉइल पे, मिट्टी पे और सारी चीज़ों को। तो वही यहाँ लिखा है कि it is the method of farming, एक ऐसा मेथड है which main aims to treat the farm as a living system, आपको लिविंग सिस्टम ट्रीट करना है, that interact with the environment, जो एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट भी करता है, और हेल्दी लिविंग सॉइल वगैरह, मिट्टी वगैरह, यही सारी बातें जो आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। तो डेफिनेशन आप यहाँ पे सिंपल पढ़ लेना और यही इसका देसी मतलब है जो मैंने आपको समझा दिया। अब वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाती है, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में आपको समझाऊंगा, नोट्स आपको मिल जाएंगे, एक बार रीड कर लेना, समझ लेना, आप बहुत अच्छा एग्जाम लेकर आ जाओगे। अब इसमें एक टर्म आता है ऑर्गेनिक फार्मिंग के ऊपर, तो ये क्या चीज़ है? तो सिंपल है कि it is the production of crop without the use any synthetic chemical on inorganic fertilizer. तो ये ऑर्गेनिक जैविक खेती बोलते हैं, जिसको आप लोगों ने सुना होगा ना, जैविक खेती क्या है, जैविक खाद वगैरह का यूज़ करते हैं। तो वही ये हमारी है ऑर्गेनिक फार्मिंग कि इसमें जो हम भी हम खेती करने वाले हैं उसमें हम कोई भी सिंथेटिक केमिकल का यूज़ नहीं करेंगे, ना ही कोई इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का यूज़ करेंगे। इनऑर्गेनिक आपको बताया मतलब वो नुकसान वगैरह पहुंचा सकते हैं, और सिंथेटिक वाले तो आपको पता ही है कि भाई नुकसान वगैरह पहुंचा सकते हैं, लॉस कर सकते हैं हमारी फसलों को। तो ऐसे किसी भी केमिकल वगैरह का हम यूज़ नहीं कर रहे हैं अपनी खेती में, वो हमारी ऑर्गेनिक फार्मिंग कहलाती है। और इसमें हम सिर्फ जो है बायो फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं। बायो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं आगे आपको पता लग जाएगा। तो मेन जो हमारा इसका एम होता है वो यही होता है कि ह्यूमन जैसे आपको पता है कि जो भी खेती वगैरह होगी, अगर उसमें कोई भी हम केमिकल वगैरह यूज़ करेंगे तो जो भी फसल वगैरह होगी वो कट कर कहाँ जाएगी, हम लोग के पास आएगी, फिर ह्यूमन्स ही उसको खाएंगे और जब ह्यूमन खाएंगे तो वो केमिकल ह्यूमन्स के शरीर में भी पहुँच जाएगा। एक इसके पीछे बात है जो मैं कभी मतलब फ्री टाइम में आप लोगों के साथ करूंगा, आप बोलना कमेंट में जानना हो कि इसका नुकसान क्या होता है कि आजकल जो इतने केमिकल सिंथेटिक यूज़ होते हैं इसका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। खासकर मतलब लड़कियों वगैरह पे बहुत ज़्यादा इसके साइड इफेक्ट वगैरह देखने को मिलते हैं, क्या कैसे हैं कभी बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप इसका समझ गए होंगे। अब इसमें बेसिकली ऑर्गेनिक फार्मिंग में सिंपल क्या है कि हम बायो फर्टिलाइजर्स का यूज़ करके खेती कर रहे हैं, वो हमारी ऑर्गेनिक फार्मिंग हो जाती है। अब बायो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, तो इनको हम बोलते हैं जैविक खाद, आप लोगों ने सुना होगा। तो ये बेसिकली नेचुरल फर्टिलाइजर्स होते हैं। नेचुरल क्यों है? क्योंकि इसमें किसी भी तरह का कोई केमिकल सबस्टांस वगैरह कुछ यूज़ नहीं किया है। इसमें हम सिंपल यूज़ करते हैं ऐसे सबस्टांस जो हमारे नेचुरली प्राप्त हुए हमको। अब नेचुरल जैसे, तो इसमें हम यूज़ कर, यूज़ करते हैं लिविंग माइक्रोब्स का, यानी कि ऐसे माइक्रोब्स का यूज़ करेंगे जो बेसिकली क्या करेंगे, आपके जैसे मान लो आपने मिट्टियों में लगा दिया तो मिट्टी में जाएगा तो वो क्या करेगा, वहाँ पे न्यूट्रिशन को बढ़ाएगा, आपकी सॉइल की जो अवेलेबिलिटी है, यानी कि जो करने की उसकी एबिलिटी है भाई, आ, मतलब प्लांट को न्यूट्रिशन पहुँचाने की एबिलिटी है, वो सारी उसकी बढ़ जाएगी। तो वही है कि these are the living microbes that enhance plant nutrition, plant की भी न्यूट्रिशन बढ़ेगी, बाई आइदर मोबिलाइजिंग और by increasing nutrition availability in a soil, यानी कि मिट्टी के अंदर न्यूट्रिशन को बढ़ा देंगे जिससे आपके प्लांट बहुत ज़्यादा अच्छी मात्रा में बढ़ जाएंगे। और जो बायो फर्टिलाइजर्स हैं वो बेसिकली बनते किससे हैं, बैक्टीरिया से, फंजाई से, ये सब चीज़ों से ये मिलकर बनाए जाते हैं। एग्जाम्पल में हमारे हो गए एजोस्पाइरिलम हो गया या राइजोबियम हो गया, तो ये हमारी जैविक खाद के यहाँ पे एग्जाम्पल हो गए। सिक्स क्वेश्चन हमारा सेकंड का आता है यहाँ पर, बायो पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं, या इसको हम बायो इंसेक्टिसाइड्स भी बोल देते हैं। कई बार इनका मतलब डिफरेंस भी आ जाता है, तो आप सिंपल लिख सकते हो कि बायो पेस्टिसाइड्स हमारे बेसिकली क्या है कि ये ऐसे मतलब these it is obtained from a natural sources, ये हमारे ऐसे मतलब पेस्टिसाइड्स एक तरह से आप समझ सकते हो कीटनाशक बोल सकते हैं, ऐसे कीटनाशक हैं जो बेसिकली नेचुरल सोर्स के द्वारा हमको मिल रहे हैं। और वो कहाँ से बनते हैं, या तो किसी माइक्रोब से बनेंगे, या किसी प्लांट से बनेंगे, या किसी एनिमल से बनेंगे, या किसी इंसेक्ट वगैरह से मिलकर बनते हैं। और ये बेसिकली करते क्या है कि ये इनका मेन काम है कि ये पेस्ट वगैरह को कंट्रोल करने का काम करते हैं। तो ये हमारे आ गए पेस्ट। अब यहाँ पे फर्क क्या आता है, कभी आ जाता है तो आप लिख के आ सकते हो कि पेस्टिसाइड्स ये हो गए, ये हमारे पूरे के लिए हो गए, यानी कि जितने भी हमारे टोटल पेस्ट होते हैं। अब पेस्ट क्या होते हैं बेसिकली, तो पेस्ट हमारे होते हैं कि it is undesirable plants और एनिमल ड्रग, एनिमल या कोई भी drug which cause loss of cultivated plant. जैसे मान लो कोई भी आपकी ये खेती वगैरह है तो इसमें जो आपकी फसल है, क्रॉप है, वो तो ठीक है, लेकिन इसके अलावा जो भी अनवांटेड चीज़ें हैं वो सब हमारी पेस्ट के अंदर आ जाती हैं। जैसे कोई वीड्स हो गया, खरपतवार बोलते हैं हमने हिंदी में, आप लोगों ने सुना होगा, फिर कोई वायरस हो गया, कोई बैक्टीरिया पड़ गया, या मान लो कभी किसी में चूहे घुस गए, कभी किसी में शेर, ये सब छोटी मोटी चीज़ें घुसती रहती हैं, तो ये सब चीज़ें हमारी आ जाती हैं, ये पेस्ट्स में अंदर आ जाती हैं। तो इन पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए जिनका हम यूज़ करते हैं वो हमारे कहलाते हैं बायो पेस्टिसाइड। अब बायो इंसेक्टिसाइड क्या है, तो ये वीड्स, इसमें एक एग्जाम्पल हमारा इंसेक्ट का भी आता है, तो जो इंसेक्ट्स को स्पेशली हमारे किल करेंगे वो हमारे आ जाते हैं बायो इंसेक्टिसाइड में आ जाते हैं। अब बहुत लोग जो है बायो फर्टिलाइजर और इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। सिंपल समझो, देखो बायो फर्टिलाइजर्स हमारे खाद हैं, और खाद का मतलब क्या होता है कि वो खेत में जाके जो खेत की एबिलिटी है फसल को उगाने की, क्रॉप करने की, वो हमारी उसको बढ़ाते हैं, लेकिन जो इंसेक्टिसाइड्स हैं ये खरपतवार को काटने का, मारने का काम कर रहे हैं। तो इस तरह ये हमारी दोनों अलग अलग चीज़ें हो जाती हैं। तो बायो पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, ये आप सब आप समझ गए होंगे। अब जो बायो पेस्टिसाइड्स हैं ये हमारे तीन चार तरीके के होते हैं, हमारे माइक्रोबियल, फिर बायोकेमिकल, प्लांट पेस्टिसाइड्स हो गए। इसको मैंने नोट्स वगैरह में शायद आपको मिल जाएगा और शायद मैंने करा भी रखा, अगर ये यूनिट फर्स्ट में तो ये करा रखे बहुत अच्छे से। एग्जाम्पल में हमारे कैनोला ऑयल हो गया या कुछ बेकिंग सोडा हो गया, ये हमारे एज अ बायो पेस्टिसाइड्स का हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर जो पेस्ट्स आते हैं वो मैंने आपको बता दिया कि पेस्ट हमारे अनवांटेड या अनडिजायरेबल प्लांट हैं जो हमको नहीं चाहिए और जो हमारी फसल में लॉस करते हैं। अब लॉस कैसे करते हैं मैंने आपको उस वीडियो में शायद बता भी है पहले कि मान लो ये हमारे हैं मेन वाले, अब मान लो कोई अनवांटेड चीज़ आ गई तो जो भी हमारी मिट्टी है उसकी जो मतलब न्यूट्रिशन वगैरह है वो ये खा जाएंगे, और जब ये खा जाएंगे तो हमारे जो रियल वाले इनको कम मिलेगी, तो इस तरह ये नुकसान वगैरह भी पहुँचा सकते हैं। तो इनको मारने के लिए हम बायोपेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं। सेवन्थ हमारा इसमें आता है सेकंड का कि डिफाइन हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट। तो हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट क्या है, तो ये भी हम उसी तरह डिफाइन कर सकते हैं सिंपल कि those product which are produce from herbs and use in medicinal purpose called as herbal medicinal product, यानी कि ऐसे प्लांट जो हमारे प्रोड्यूस हो रहे हैं किसी हर्ब्स के द्वारा, जो हमारे नेचुरल सोर्स हैं और हमारे यूज़ कर रहे हैं हम मेडिसिनल पर्पज़ के लिए, तो हमारे हर्बल मेडिसिन की तरह भी हम बोल सकते हैं या हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट सेम ही बात होगी लगभग यहाँ पे। और बाकी ये हमारे क्या हो जाते हैं कि ये वन और एक या दो से ज़्यादा मतलब एक्टिव इंग्रेडिएंट साथ में कंटेन कर सकते हैं, जैसे हमारा हर्बल सिरप हो गया या कोई मिक्सचर हो गया या कोई टैबलेट हो गई, तो ये हमारे हो गए हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट के बारे में। अब यहाँ पर हमारा क्वेश्चन आता है थर्ड, तो यहाँ क्वेश्चन आता है write the name of source of herb. देखो इसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन थे, सारे बता दिए। अब समझना है कि सोर्स ऑफ हर्ब्स हमारे क्या हो सकते हैं। तो हमारे जो हर्ब्स हैं वो दो तरह के मतलब चलते हैं, एक होता है हमारा वाइल्ड सोर्स, एक होता है कल्टिवेटेड सोर्स। वाइल्ड सोर्स ऐसे जिनको हम स्पेशली मतलब नहीं, मान लो जंगल वगैरह में गए, कहीं भी जो चीज़ मिली आपने तोड़ कर रख ली, वो हमारा वाइल्ड सोर्स हो गया। यानी कि ऐसे सोर्स जो हमको फॉरेस्ट से या कोई रिवर बैंक जो मतलब वो होती है ना, नदी वगैरह होती है, नहर होती है, उनके साइडों में जो जगह होती है वहाँ पर उगाते हैं, तो वहाँ से हम इसको ले लेते हैं, वो हमारे हो गए वाइल्ड सोर्स। एग्जाम्पल के लिए हमारा हो गया हार्टवुड ऑफ सैंडलवुड, जो हमारा चंदन होता है उसके अंदर जो हमारी वुडन की होती है, तो वहाँ पे ये चीज़ हमारी मिलती है जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। अब कल्टीवेटेड क्या होते हैं, तो ये ऐसे हमारे सोर्स हैं जिसको हमने खुद उगाया है, खुद हमने इसको क्रॉप किया है, खुद कल्टीवेट किया है, खुद खेती की है और वहाँ से जाके हम कोई चीज़ ले रहे हैं तो वो हमारी कल्टीवेटेड सोर्स में आ जाती है। जैसे हम टिश्यू कल्चर करते हैं, जब प्लांट टिश्यू कल्चर के बारे में आपने पढ़ा था, हाइब्रिडाइजेशन वगैरह करते हैं, तो वो हमारे सोर्स आ जाते हैं। Example cultivated of aromatic plants को हम कल्टीवेट वगैरह करते हैं, ये हमारे हो गए ये वाले हब। ठीक है। अब फोर्थ क्वेश्चन हमारा आता है write the principle of Ayurveda. Ayurveda का प्रिंसिपल हमको लिखना है, तो आयुर्वेदा को थोड़ा सा आप डिफाइन कर सकते हो कि it is the science of life, यानी कि लाइफ जो हमारी जिंदगी है उसकी ये साइंस है। आयुर मतलब होता है यहाँ पे मतलब लाइफ हो जाती है और वेदा मतलब हमारा साइंस हो जाती है, science of life from which we have to gain knowledge, जिससे हमको नॉलेज लेनी है। अब देखो इसके ऊपर ये लॉन्ग में कई बार आ जाता है, तो इस पर मैंने वीडियो बना रखी है, आप जाके देख लेना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो है। अब इसके प्रिंसिपल की बात करें तो तीन प्रिंसिपल बेसिकली इसमें आते हैं। पहला हमारा होता है पंच महाभूत। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो हमारी लाइफ है या पूरी दुनिया है या हमारी पूरी बॉडी है वो पांच चीज़ों के साथ मिलकर बनी है, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश। और अगर ये बैलेंस में है तब तक ठीक है, अगर इनका बैलेंस बिगड़ता है तो हमारी ये ज़िंदगी बर, मतलब बर्बाद नहीं, थोड़ी सी बहुत डिसबैलेंस हो सकती है।
सेकंड यहाँ पे आता है त्रिदोष, तो त्रिदोष में तो यही कहा गया, अभी यहाँ पे डिफाइन करेंगे। और थर्ड प्रिंसिपल में आता है गुना रसा सिद्धांत। तो ये तीन हमारे प्रिंसिपल इसमें आ जाते हैं। अब लिखा है कि डिफाइन त्रिदोष, यानी कि त्रिदोष को हमको डिफाइन करना है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या है कि हमारी जो बॉडी है वो पांच एलिमेंट के साथ मिलकर बनी है और वो पांच एलिमेंट्स हमारे में एक उसमें रहते हैं, कॉम्बिनेशन में रहते हैं। तो कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह है, कफा, बाता, पित्ता। और इसको मैंने आपको बताया भी था, के बी पी याद कर लो। फिर यहाँ पे आपको याद करना है ईवास एफ डब्ल्यू। अब ये के बी पी याद कर लिया तो के बी पी ऐसे लिख दो, कफ वाता पित्ता। अब कफ के अंदर दो चीज़ आ जाती हैं, यहाँ पे दो उठा लो जोड़ा, ई डब्ल्यू यानी कि अर्थ एंड वाटर, फिर दो उठा लो ए एस यानी कि एयर एंड स्काई, फिर बता लो डब्ल्यू सॉरी एफ और डब्ल्यू, तो हमारा आता है फायर एंड वाटर। तो कफ वाता पित्त, और कफ में आ जाता है अर्थ प्लस वाटर, वाता में आ जाता है एयर प्लस स्काई, और पित्त में हमारा आ जाता है फायर प्लस वाटर। अब इसमें क्या होता है कि जैसे ये हमारे कॉम्बिनेशन में हमारी बॉडी में प्रेजेंट है अच्छे से, लेकिन अगर ये इम्बैलेंस हो जाते हैं तो हमारी बॉडी क्या हो जाती है, अनहेल्दी होने लगती है। अब ये कैसे होते हैं, क्या क्या डिजीज़ करते हैं, वो आप डिटेल में पढ़ लेना। दो नंबर के अकॉर्डिंग मैंने शॉर्ट में यहाँ पे बता दिया है। अब इसमें कुछ और एग्जाम्पल आते हैं कि आपको आयुर्वेदिक प्रिपरेशन के एग्जाम्पल लिखने हैं, तो छः मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, छः ही हमारे पिछले साल के साथ क्वेश्चन पेपर किसी में आए हुए थे। तो पहला हमारा टर्मरिक है, फिर त्रिफला हो गया, फिर अश्वगंधा हो गया, फिर गुग्गुल हो गया, फिर गोटूकोला हो गया, फिर हमारा वॉसवेलिया हो गया। तो ये हमारे कुछ इसके एग्जाम्पल्स हो गए। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव आता है जिसमें हमको डिफाइन करना है अरिष्ट एंड असवा के बारे में, और सेकंड हमको उसमें चूरन, भस्मा, गुटिका, इन सब चीज़ों को डिफाइन करना है। चलो करते हैं यहाँ पे। तो अरिष्ट एंड अश्वा ये तो हमारे हैं, ये हमारे होते हैं हाइड्रो एल्कोहलिक लिक्विड होते हैं। अब हाइड्रो एल्कोहलिक का मतलब क्या है कि उसमें हमारा पानी भी प्रेजेंट है और उसमें अल्कोहल वाला कंटेंट भी प्रेजेंट है। अब ये चीज़ क्या है, तो इसको यहाँ पे समझ लें। पहली बात तो यह है कि हाइड्रो एल्कोहलिक कंटेंट हमारे किसके, ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक सिस्टम के, यानी कि हमारे आयुर्वेदिक सिस्टम के अंदर के ये हमारे क्या है टर्म है यहाँ पे। उसके बाद ये बनते कैसे हैं, तो ये हमारे अल्कोहलिक मेडिसिन है, यानी कि जिसके अंदर अल्कोहल प्रेजेंट है। अब बनते कैसे हैं, तो ये हमारे फर्मेंटेशन प्रोसेस के द्वारा बनते हैं। मतलब अल्कोहल को अगर आपने पढ़ा होगा, फर्स्ट यूनिट मैंने पढ़ाई है, तो उसमें अल्कोहल वगैरह को डाल देते हैं, फिर फर्मेंटेशन के लिए रख देते हैं, धीरे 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 ये चीज़ें हमारे यहाँ पर डेवलप हो जाती हैं। उसके बाद जो हमारे अरिष्ट हैं वो बेसिकली हमारे क्या होते हैं, डिकॉक्शन ऑफ मेडिसिनल प्रोडक्ट के द्वारा बनते हैं। बाकी जो हमारे असवाज हैं वो हमारे फ्रेश ड्राइड हब होते हैं। अब जब मैंने आपको फर्मेंटेशन बताई थी पूरी की कैसे प्रिपेयर करते हैं, वहाँ पे दो स्टेप थे, एक में हमारा ये असवाज बन जाता था, एक में हमारे अरिष्ट बन रहे थे। तो वो आप वहाँ जाके देख लेना, यहाँ शॉर्ट में मैंने डिफाइन आपको कर दिया यहाँ पे। फिर सेकंड में हमारे यहाँ तीन चीज़ें जिनको हमें डिफाइन करना है, तीन चार चीज़ें हैं। पहला हमारा आता है चूरन। तो चूरन ये मैंने इसलिए लिखे कि अगर आप कभी आ जाएँ तो आप कन्फ्यूज ना हो, आप बड़े आराम से लिख कर आ सकते हो। चूरन हमारा क्या है, एक फाइन पाउडर है आयुर्वेदिक सिस्टम के अंदर जो फ्री फ्लोइंग है और ये लगभग एक साल तक अपनी पोटेंसी को बचा के रखता है। एग्जाम्पल हमारा त्रिफला चूरन हो गया, त्रिफला आपने सुना होगा ये। फिर भस्मा हमारा आ गया, तो भस्मा क्या है कि जो कोई भी हमारा ड्रग है उसको हम कैल्सिनेशन करा देते हैं। कैल्सिनेशन मतलब क्या है, कोई भी हमारा सॉलिड ड्रग है उसको हम हीट करा रहे हैं और तब तक हीट करा रहे हैं जब तक उसकी जो ओरिजिनल फॉर्म है वो एकदम चेंज ना होता है। तो जैसे हमारे कुछ मेटल्स हो गए, मिनरल्स हो गए या कुछ एनिमल प्रोडक्ट्स हो गए, तो इनको हम क्या करते हैं यहाँ पर कैल्सिनेशन करा देंगे, उनको हम आग के सामने रख के बहुत ज़्यादा हीट करा देते हैं, देन वो हमारे पाउडर डोज फॉर्म में एक तरह से कन्वर्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा आ गया ताम्रा भस्म। एक तरह से आप भस्म समझ लो, जो राख होती है ना, जब कोई चीज़ जल जाती है तो लास्ट में जो राख बचती है उसको हम यहाँ पर भस्म एक तरह से बोल सकते हैं, भस्म कर दिया किसी चीज़ को। फिर यहाँ पे आता है हमारा घुटिका। तो घुटिका एक तरह से हमारे टैबलेट या फिर पिल्स जो होती हैं, छोटी छोटी टैबलेट वगैरह होती हैं, उनका एक तरह से यहाँ पे रूप है और ये कॉम्बिनेशन में भी हो सकता है और सिंगल फॉर्म में भी हो सकता है। एग्जाम्पल हमारा हो गया प्रांडा घुटिका हो गया, तो ये हमारे इसके एग्जाम्पल हो गए। फिर चौथी चीज़ यहाँ पर एक लहया और आ जाती है, कई बार पूछ ले तो मैंने यहाँ लिख दिया कि ये हमारे कुछ जैम लाइक मेडिसिन होती हैं जैसे, और इसको मीठा करने के लिए हम जैगरी या शुगर वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल जैसे च्यवनप्राश हो गया, तो आपको इसी च्यवनप्राश से ये लहया याद रखना है क्योंकि च्यवनप्राश तो आप भूलोगे ही नहीं, तो च्यवनप्राश और लहया यूज़ करना। अब जैसे ये च्यवनप्राश क्या करता है, थकावट को कम करेगा और हेल्थ और इम्यूनिटी को हमारे बढ़ाएगा। तो ये हमारा हो गया लहया यहाँ पर। अब हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है यहाँ पर, डिफाइन मतलब write the two example of microbial pesticide. तो माइक्रोबियल पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं? अब आपको बायो पेस्टिसाइड्स पता है कि बायो पेस्टिसाइड वो हैं जो हमारे क्या कर रहे हैं, एक तरह से कीटनाशक हैं और पेस्ट को कंट्रोल कर रहे हैं। तो माइक्रोबियल पेस्टिसाइड्स क्या है कि ये हैं हमारे बायो पेस्टिसाइड्स, यानी कि हमारे पेस्ट वगैरह को कंट्रोल करेंगे, लेकिन ये हमारे एग्जैक्टली किसी माइक्रो ऑर्गेनिम्स के द्वारा बनाए जा रहे हैं। तो हमारे ये हो गए माइक्रोबियल पेस्टिसाइड। एग्जाम्पल हमारे इसमें जैसे फंगिसाइड्स हो गया, हर्बिसाइड्स हो गया। तो फंगिसाइड्स, फंगिसाइड्स से मतलब हमारे फंजाई वगैरह से बनाए जा रहे हैं और वीड्स वगैरह को कंट्रोल कर रहे हैं। इसी तरह हमारे ये हर्बिसाइड्स हो जाते हैं जो हमारे बेसिकली किसी अनवांटेड प्लांट, यानी कि यहाँ पे आपको हर्ब दिख रहा है, हर्ब मतलब होता है आ, मतलब हरा वाला पार्ट, और जो हमारे वीड्स होते हैं वो होती है खरपतवार, यानी कि एक्स्ट्रा जो हमारे प्लांट्स उगाते हैं। तो हर्बिसाइड्स हमारे उसी वीड्स को एक एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं, हटाने का, मारने का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारे हो गए हर्बिसाइड, एग्जाम्पल हमारा एसीटो क्योर हो गए। तो फंगिसाइड्स, हर्बिसाइड दो एग्जाम्पल हो गए, इसके बारे में भी मैंने लिख दिया थोड़ा थोड़ा, तो आप वो लिख कर आ सकते हो। तो ये हमारे हो गए माइक्रोबियल पेस्टिसाइड के दो एग्जाम्पल के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ हमारा आता है राइट अबाउट कुरकुमिन। तो कुरकुमिन के बारे में लिखना तो आपको बताया कि कुरकुमिन हमारा एक्टिव इंग्रीडियंट होता है हल्दी का, यानी कि जो हमारी हल्दी होती है उसके अंदर का जो मेन एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो हमारा यही कुरकुमिन होता है। फैमिली हमारी इसकी जिंगी वेरेसिया हो गया। बाकी जो हमारा कुरकुमिन है वो हम यूज़ कर सकते हैं as a anti inflammatory agent. बाकी साथ में इसको हाई कोलेस्ट्रॉल और पेन मैनेजमेंट में भी यूज़ कर सकते हैं, साथ में हमारे कुछ स्किन ट्रीटमेंट वगैरह में भी हेल्प करता है। अब यहाँ पर हमारा एट्थ क्वेश्चन आता है, how S value is determination determine for sterilization of herbal drug. ये हमारा एक ही टीम में पिछले आया हुआ है। तो पहले आप समझो कि एस वैल्यू एक्चुअल में होती क्या है। तो एस वैल्यू होती है the residue remaining after incineration is the ash content of the drug. अब ये क्या चीज़ आती है, तो मान लो आपने कोई भी ड्रग वगैरह, मान लो ये आपकी चीज़ है, आपने कोई भी यहाँ ड्रग वगैरह रख दिया, तो यहाँ पर क्या करेंगे कि हम ड्रग को एक तरह से करेंगे भस्म। भस्म मतलब इसको हम हाई ट्रीटमेंट में यानी कि बहुत ज़्यादा हीटिंग वगैरह पर रख देते हैं और आग लग जाती है एकदम, जैसे आपने देखा होगा लोहे को पिघलाते हैं तो उसी तरह की कुछ भट्टी हमारी होती है, उसमें हम इस ड्रग को पूरा कर देते हैं। और उसके बाद क्या होगा कि ड्रग का जो कुछ भी अच्छा अच्छा वाला पार्ट होगा ना वो सारा का सारा जल जाता है, मेल्ट हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा। अब यहाँ पर कुछ कुछ पार्ट हमारा बच जाता है, तो जो इस भस्म यानी कि पूरे इंसिनरेशन के बाद भी जो हमारा पार्ट बच जाता है एक्चुअल में, वही हमारा कहलाता है एस वैल्यू कहलाता है, एस कंटेंट कहलाता है। और ये जो हमारा एस कंटेंट है ये हमारे लिए अच्छा नहीं होता, ये हमारे लिए होता है बुरा, क्योंकि भाई सिंपल देखो कि ऐसा कंटेंट है जो हमारा इतनी ज़्यादा खतरनाक आग, फायर बर्निंग के बाद भी जो बच गया वो हमारी बॉडी में जाके क्या करेगा भाई, बॉडी में जाके पचेगा नहीं, बॉडी में जाके भी नुकसान ही पहुंचाएगा। तो इसलिए इस एस कंटेंट को हम यहाँ पर मतलब कोई भी ड्रग के लिए निकालते हैं, और ये जितना कम होता है हमारे लिए उतना अच्छा है, जितना ज़्यादा हमारे लिए उतना खराब होता है। बाकी जो एस वैल्यू हमारी वो क्या करते हैं, use to जज द आइडेंटिटी एंड प्योरिटी, किसी भी कंपाउंड की आइडेंटिटी और प्योरिटी को हम डिटरमाइन करने के लिए इसका यूज़ करते हैं।
और मेनली एस कंटेंट में हमारे इनऑर्गेनिक साल्ट वगैरह आ जाते हैं और इनऑर्गेनिक आपको बताएँ नुकसानदायक हो जाते हैं, क्योंकि इसीलिए जो हमारे जो मतलब खाद वगैरह या फर्टिलाइजर यूज़ करते हैं वो हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को ही ज़्यादा प्रेफरेंस देनी चाहिए। बाकी अगर हाई वैल्यू निकलती है एस वैल्यू तो समझ सकते हैं कि भाई यहाँ पर कॉन्टामिनेशन ज़्यादा होगी, सब्स्टिट्यूशन ज़्यादा होगी, अडल्ट्रेशन और केयरलेसनेस, यानी कि किसी ने बनाया होगा तो अच्छे से नहीं बनाया होगा, ये सारी चीज़ें हैं। अब क्वेश्चन आता है कि इसको हम डिटरमाइन कैसे करेंगे। तो डिटरमाइन करने के लिए सबसे पहले हम लेते हैं क्रूशिबल। क्रूशिबल क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस तरह का हमारा एक पूरा मेटल का होता है या इसको हम सिरेमिक का बोल सकते हैं, और ये ऐसा हमारे कंटेनर होता है जो हाई मतलब बहुत ज़्यादा मतलब टेम्परेचर पर भी अपने आप को स्टेबल रखता है। चार सौ, पाँच सौ, छः सौ टेम्परेचर तक ये अपने आप को नहीं गलाएगा। तो ये हमारा क्रूशियल हो गया। अब इसको हम क्या करते हैं, ड्राई सिलिका की पूरी इस पर लेयर लगा देते हैं। पहले आप समझ लो कैसे कर लगा ली। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, जो भी हमारी भट्टी है वहाँ पर रख देंगे, जिससे हमारा पूरा सब कुछ सूख जाए। अब क्या करेंगे, इसका हम वेट कर लेंगे अपने इस पर जो भी हमारा वेइंग मशीन होगी, और इसको नोट डाउन कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम इसमें दो ग्राम सैंपल डालेंगे। दो ग्राम सैंपल लग जाए, अब इसको फिर से हम उस वाली मशीन में डाल देंगे और उसको बंद कर देंगे भट्टी को। और उसके बाद इसको मतलब लगभग आधा घंटे या जब तक इसका पूरा टेम्परेचर नहीं हो जाता चार सौ, पाँच सौ, छः सौ तक, तब तक हम इसको पूरा कर देंगे। होने के बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसका फिर से वेट करेंगे। और सिंपल सी बात है, पहले हमने दो ग्राम लिया था, अब जो भी हमारा एस कंटेंट बचेगा वो हमारे यहाँ निकल आएगा। अब एस कंटेंट जो हमारा बचा उसको हम इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे। फॉर्मूला हमारा है परसेंटेज ऑफ टोटल एस कितना निकला, तो वेट ऑफ एस जो हमारे जितना भी एस कंटेंट हमारा निकला फाइनली वो, उसके बाद सैंपल हमने कितना लिया था, दो ग्राम लिया था वो, इंटू हंड्रेड कर देंगे तो जो भी हमारा एस परसेंटेज निकलेगा वो यहाँ निकल आएगा। अब ये जितना ज़्यादा होता है उतना नुकसान है, जितना कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा होता है यहाँ पे। तो ये था हमारा, इस तरह हम इसको डिटरमाइन करते हैं। लैंग्वेज यहाँ पे है, वैसे मैंने आपको समझा दिया। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा आता है डिफाइन सॉक्सलेट एक्सट्रैक्शन। तो ये चीज़ आप पहले से पढ़ चुके हैं, बहुत बार पढ़ चुके हैं, मैं यहाँ नहीं बताने वाला। सिंपल समझो कि हॉट कंटिन्यूस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस है, यहाँ पे हम भर देंगे, जो हम इसको नीचे से हीट प्रोवाइड करेंगे, हमारा एक्सट्रैक्ट हो गया घूम घूम के घूम घूम के यहाँ पे चलता रहता है। फार्माकोग्नोसी में आप बहुत बार इसको पहले से पढ़ चुके हो। अब क्वेश्चन नंबर हमारा इसमें टेन आता है कि underlying the principle of homeopathy. Homeopathy में कौन सा प्रिंसिपल हमारा बेसिकली यहाँ यूज़ करते हैं। तो होम्योपैथी में यहाँ पर वर्ड आता है हमारे होम्यो प्लस पैथोज। होम्यो मतलब होता है सिमिलर और पैथोज मतलब होता है सफरिंग, यानी कि बोल सकते हैं कि it is a system of similar suffering it work, यानी कि सिंपल सिमिलर सफरिंग। ऐसे सिंपल समझो, मान लो कोई एक बंदा है हमारा और मान लो ये एक हेल्दी बंदा है हमारा और ये एक हमारा बीमार वाला है। अब मान लो इसको हमने कोई कभी कोई दवा दी थी और उससे क्या हुआ कि इस बंदे का बीपी जो है थोड़ा सा डाउन हो गया, सिंपल बात है। अब हमने ये चीज़ यहाँ पे नोट कर ली कि मान लो यहाँ पे ए दवा थी, अब मान लो ये एक बीमार बंदा था कोई, अब मान लो इसका बीपी बढ़ गया बहुत ज़्यादा, तो अब हमको याद आया कि भाई इस ए वाली ड्रग से इस बंदे में हमारा क्या हुआ था, कम हो गया, तो हम यही सेम दवा सिमिलर वाला उठाएंगे और वो इसको दे देंगे। तो जब भाई इस बंदे ने इसमें बीपी कम किया तो इसमें भी कम करेगा, तो यहाँ पर क्या करेगा वो इसके बीपी को कम करेगा, तो ये हमारा ठीक हो जाएगा। तो इस सिद्धांत पर हमारा होम्योपैथी चलता था कि किस तरह हम यहाँ पर इलाज कर सकते हैं, और इसी को हम जो है लॉ ऑफ सिमिलर बोलते थे कि अगर एक कोई ड्रग है वो अगर इसमें किसी बंदे में सिम्टम की तरह दिखाई देगा हेल्दी पर्सन में, तो वो दूसरे बंदे के लिए इलाज हो सकता है, क्योंकि भाई यहाँ पर सिम्टम की तरह दिखाई दिया कि बेचारे का बीपी लो हो गया, लेकिन ये बीपी लो हुआ इस वाले से तो भाई किसी और के लिए इलाज हो सकता है ना जिसका बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो, तो इस तरह हम इसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इलेवंथ क्वेश्चन हमारे यहाँ पर आता है और हमारी अब यूनिट सेकंड ऑफिशियली यहाँ पर शुरू हो रही है।
तो यहाँ क्वेश्चन आता है डिफाइन न्यूट्रास्यूटिकल्स। तो देखो न्यूट्रास्यूटिकल्स आप वैसे ही जानते हो कि मान लो यहाँ पे क्या है कि it is define the food और पार्ट ऑफ फूड, यानी कि कोई भी हमारा फूड है या जो हमारे पार्ट प्लांट वगैरह था वो, या उसका कोई भी पार्ट है जो क्या करेगा that provide medical health benefit including the prevention treatment of disease और प्रिवेंशन ऑफ हेल्थ, यानी कि हमारी बॉडी में क्या करेगा वो मेडिकल हेल्थ बेनिफिट पहुंचाएगा, यानी कि हेल्थ में जो भी हमारी बॉडी है उसमें कुछ ना कुछ बेनिफिट पहुंचा रहा होगा, और साथ में या तो वो हमारी बॉडी में कुछ प्रिवेंट करेगा कोई बीमारी को, या हमारी बॉडी में कुछ चीज़ है तो उसको ट्रीट करेगा। तो इस तरह हम जो यूज़ करते हैं वो हमारे होते हैं न्यूट्रास्यूटिकल। एग्जाम्पल हमारा क्लोव हो गया, फिर टर्मरिक हो गया, कैफीन हो गया, स्पाइरुलिना हो गया। स्पाइरुलिना हमारा बेसिकली क्या करता है, हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड करता है, एक तरह से मल्टीविटामिन की तरह यहाँ पे हमारा वर्क कर सकता है ये। तो सिंपल हमारा न्यूट्रास्यूटिकल्स है कि ऐसी कोई भी चीज़ जो हमारी बॉडी में जाके क्या कर रही है, मेडिकल हेल्थ बेनिफिट पहुंचा रही है, मतलब हमारी बॉडी में आ, मतलब मेडिसिनल पर्पज़ के लिए कोई भी हमारी बॉडी में हेल्थ बेनिफिट पहुंचा रही है, सिंपल हमारे न्यूट्रास्यूटिकल्स हो गए। अब इसका आ जाता है स्कोप आफ्टर, तो ये हमारा क्या करेगा, इम्यूनिटी को एक्टिवेट कर सकता है, बढ़ाने का काम करेगा, एंटी माइक्रोबियल कैपेबिलिटी यूज़ करेगा। बाकी न्यूट्रास्यूटिकल्स में हमारी बहुत सी ऐसी दवाई चीज़ें हैं जो हमारी किसी बीमारियों में ठीक करते हैं, जैसे हमारे जीआई डिसीज़ में, एलर्जिक कंडीशन में, सीवीएस डिसीज़ में, अर्थराइटिस में, इन्फ्लामेशन में, फिर डायबिटीज़ में, कैंसर में, ये कुछ ऐसी डिसीज़ है जिसमें हमारे ये न्यूट्रास्यूटिकल्स हमारे यहाँ पर हेल्प करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर टेन आता है हमारा, ट्वेल्व आता है हर्बल ड्रग इंटरेक्शन। इसको आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। तो हर्बल ड्रग इंटरेक्शन एक्चुअल में क्या होता है, इसको हम जो है herb sorry herb drug interaction नाम से भी जान सकते हैं। तो इसको ये लैंग्वेज डेफिनेशन आप पढ़ लेना कि व्हेन हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट या ड्रग, हर्ब सिंपल समझो क्या होता है कि मान लो कोई भी हमारी हर्बल दवा है या कोई हर्ब ड्रग है, उसको अगर हम किसी भी एलोपैथिक मेडिसिन यानी कि जो हमारी इंग्लिश दवाई हम बोलते हैं और इसको हम देसी वाली बोलते हैं अपनी आयुर्वेदिक वाली, तो अगर इन दोनों को हम एक साथ लेते हैं तो हो सकता है कि कुछ ना कुछ ये रिएक्ट कर जाए, हो सकता है ये दवा इसका असर खा जाए, हो सकता है ये इसका खा जाए, या कुछ भी हमारी बॉडी में अनवांटेड चीज़ें या फिर वांटेड चीज़ें हो सकती हैं। तो उसी को हम यहाँ पर बोलते हैं हर्बल ड्रग इंटरेक्शन, यानी कि व्हेन हर्बल मेडिसिनल प्रोडक्ट या ड्रग या फिर हम बोल सकते हैं कोई भी हर्ब एंड एलोपैथिक ड्रग जो हमारी मतलब वो वाली है इंग्लिश वाली दवाएं, वो एडमिनिस्टर करते हैं हम टुगेदर, यानी कि एक साथ में जब इसको हम एडमिनिस्टर करते हैं अपनी बॉडी में तो ये इंटरेक्ट कर सकती हैं एक दूसरे के साथ में, और जो हमारी बॉडी में काइनेटिक और डायनेमिक प्रॉपर्टीज़ हैं, यानी कि कोई भी ड्रग है तो वो अपनी बॉडी में कैसे इफेक्ट देगा, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, या उसका जो हमारे बॉडी के अंदर इफेक्ट है वो हमारा क्या हो सकता है, अल्टर हो सकता है, यानी कि चेंज हो सकता है। अब यहाँ पर फार्माकोडायनेमिक में हो सकता है एंटागोनाइज होता है, हो सकता है सिनर्जी, या तो हो सकता है दोनों मिलकर एक दूसरे का असर खत्म कर सकते हैं, या हो सकता है दोनों मिलकर इफेक्ट बहुत ज़्यादा कर दें। तो ये इस तरह से यहाँ पे मैंने बस बता दिया सिंपल कि हर्बल ड्रग इंटरेक्शन एक्चुअल में क्या होता है कि जब कोई भी हर्ब और एलोपैथिक दवा आपस में मिल जाएंगी तो वो कुछ ना कुछ बॉडी में रिएक्ट करेंगी, इसी को हम बोलते हैं हर्ब ड्रग इंटरेक्शन या बोल सकते हैं हर्बल ड्रग इंटरेक्शन। एग्जाम्पल यहाँ एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिख जाएगा, जैसे हमारा गिनकी लो विवा, यहाँ पे हमारी एक मतलब एक तरह से हमारा हर्ब है ये हमारा गिनक गो वी लोवा, इसको अगर हम एस्प्रिन या आइबुप्रोफेन के साथ लेते हैं तो हो सकता है ब्लीडिंग हो जाए, या हम सिंपल, चलो ये आपको याद ना रहे तो आपने गार्गिल गार्लिक ले लिया, आपने लहसुन, और इसको जब आप क्लोरप्रोमाइड के साथ लेते हो तो हो सकता है हाइपोग्लाइसेमिया हो जाए, यानी कि यहाँ पर आपका जो शुगर है वो आपकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, हाइपोग्लाइसेमिया हो जाएगा। तो ये यहाँ पर कुछ साइड इफेक्ट आप बोल सकते हो, इस तरह हो गया यहाँ पर। फिर यहाँ पर एक टर्म आता है ड्रग इंटरेक्शन। तो यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर क्या था, हर्ब ड्रग था, लेकिन ड्रग इंटरेक्शन में क्या देखना है, दोनों हमारे ड्रग हो गए, यानी कि यहाँ भी हमारा एलोपैथिक ड्रग हो गया, यहाँ भी एलोपैथिक होगा, और ये दोनों मिलकर कोई इंटरेक्शन करें, इसको हम बोलते हैं ड्रग इंटरेक्शन, ठीक है। ये हमारा सिंपल हो गया यहाँ पर। अब ड्रग इंटरेक्शन में हमारे तीन चीज़ें आती हैं, drug drug interaction, drug food interaction, drug disease interaction. तो ड्रग ड्रग इंटरेक्शन में क्या था कि दो ड्रग आपस में मिलकर कोई इंटरेक्शन कर रहे हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारा विकोडिन या सिटारिजिन हो गए तो ये ड्रोजीनेस कॉज कर सकते हैं। ड्रग फूड इंटरेक्शन, कोई भी ड्रग हम खाने के साथ ले रहे हैं तो वो इंटरेक्ट कर जाए, जैसे हमारे एग्जाम्पल के लिए लोवास्टेटिन है, अगर हम इसको ग्रेप जूस के साथ लेते हैं तो टॉक्सिक इफेक्ट शो करेगा। एस्प्रिन अगर हम इसको मिल्क के साथ लेते हैं तो अपसेट करेगा स्टमक को, और सिंपल अगर हम टेट्रासाइक्लिन को मिल्क के साथ लेते हैं तो टेट्रासाइक्लिन का इफेक्ट एकदम खत्म हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए ड्रग फूड इंटरेक्शन। फिर आता है ड्रग डिसीज इंटरेक्शन। तो इसमें कोई भी ड्रग को अगर कोई बीमारी है तो उसके साथ में नुकसान हो सकता है। जैसे हमारा सूडो एफिड्राइन है तो हो सकता है मान लो किसी को बीपी है और अगर कोई इसको लेता है तो उसका जो बीपी है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर उसका ज़्यादा हो सकता है। तो ये हमारा हो गया ड्रग डिसीज इंटरेक्शन हो गया। अब यहाँ पर टर्म एक आता है हमारा हर्ब फूड इंटरेक्शन। तो जो आपने ड्रग फूड इंटरेक्शन पढ़ा वही सेम है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो हमारा ड्रग है वो क्या होगा, हमारा हर्ब होगा या हमारे हर्बल ड्रग होगी। तो अगर कोई भी हर्बल ड्रग या हर्ब ड्रग है और साथ में अगर हम कोई फूड के साथ उसको लेते हैं तो हो सकता है कि कोई इंटरेक्शन वगैरह हो जाए, उसको हम यहाँ हर्ब फूड इंटरेक्शन बोल सकते हैं। ये रिएक्शन मैंने शॉर्ट में इस तरह लिख दिया तो आपको ये अच्छे से याद रहेगी। एग्जाम्पल हमारा एक सीसम सीड होता है, अगर इसको हम ब्लैक क्यूमिन के साथ लेते हैं तो डायरिया कॉज कर सकता है। अब ये दोनों ही इस तरह होंगे क्योंकि फूड आपका एक तरफ है जो आपका यहाँ पे हो गया और एक तरफ आपका क्या है, हर्ब है, इसलिए यहाँ पर एग्जाम्पल आप यहाँ पे बड़े आराम से लिख के आ सकते हो। फिर यहाँ पर हमारी फोर्थ चीज़ आती है हेल्थ बेनिफिट ऑफ, तो आंवला, फेनुग्रीक और गिनसेंग और गार्लिक, चार चीज़ों के आपको हेल्थ बेनिफिट यहाँ पे बतानी है। तो आंवला बेसिकली क्या करता है, हमारे लीवर को इंप्रूव करने का काम करेगा। उसके बाद जो आंवला है उसके बाद एंटी फंगल, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी भी शो करता है। ये हमारे कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर लेवल को भी कम कर देगा, यानी कि काफ़ी फायदेमंद हो गया। फेनुग्रीक आ गया तो फेनुग्रीक हमारा लैक्सेटिव की तरह वर्क करता है, एंटी इंफ्लेमेटरी, ये भी हमारा क्या एक हर्बी है तो कंफ्यूज मत होना। बाकी साथ में ये एंटी ट्यूमर यानी कि कैंसर को भी थोड़ा सा ट्रीट करेगा। तो वही है कि it is use to treat breast cancer में हेल्प करेगा, अर्थराइटिस में हेल्प करेगा। साथ में ये हमारे फूड इंटेक और एपेटाइट को रिड्यूस यानी कि भूख को थोड़ा सा कम करेगा। फिर हमारा गिनसेन ज़्यादा आता है तो ginseng as a stimulant use कर सकते हैं, हमारा बढ़ाएगा एक्सपेक्टोरेंट को बढ़ाएगा, कार्मिनेटिव एजेंट्स की तरह काम करेगा, इम्यूनोमॉड्यूलेटर की तरह काम करेगा। बाकी ये आ, मतलब एमेटिक्स की तरह भी मतलब यूज़ कर सकते हैं, यूज एज एमेटिक। फिर गार्लिक की बात करें, देखो ये सारे टर्म आप Pharmacology में अच्छे से पढ़ सके हो, मैं एक एक करके आपको नहीं बताऊंगा, टाइम काफ़ी ज़्यादा खिंच जाएगा। फिर गार्लिक की बात करें तो ये हमारा डायबिटीज़ में हमारी हेल्प करेगा ट्रीट करने में, और साथ में ये हमारा क्या करेगा, अल्सर, एपिलेप्सी, हाइपरटेंशन, इन सब में हमारी ये हेल्प करता है। फिर बात करते हैं यहाँ पर फोर्टीन क्वेश्चन हमारा आता है, herbal drug interaction can be good, यानी कि एक ये एक ही में क्वेश्चन बना था कि how herbal drug interaction can be good. आपने हर्बल ड्रग इंटरेक्शन के बारे में पढ़ लिया कि कोई भी हमारा जो हर्ब ड्रग है वो हमारा अगर ड्रग के साथ मिल जाता है तो कुछ इंटरेक्ट करेगा, तो ये कैसे अच्छा हो सकता है।
तो जो मैंने आपको यहाँ पर एग्जांपल इस तरह बताया था कि मान लो कोई भी चीज़ है वो एक बंदे के लिए हमारे क्या हो गया, यहाँ पर बीपी इसका लो हो गया इस दवा से, लेकिन हो सकता है कि जिस बंदे का बीपी हाई हो उसमें तो ये चीज़ फ़ायदा करेगी। तो सेम फंडा यहाँ पर है कि ये मानते हैं कि भाई हर्बल ड्रग इंटरेक्शन जो है इंटरेक्ट करती हैं और तरह तरह के साइड इफेक्ट कॉज करती हैं, लेकिन हो सकता है कि अगर किसी बंदे के वो बीमारी है तो उसके लिए फ़ायदा करेगा, नहीं समझे। चलो एग्जाम्पल समझते हैं कि it can be good when it cause synergism effect और when it side effect is help, यानी कि हो सकता है कि मान लो जो मैंने आपको बताया कि जो हमारे इफेक्ट हैं दोनों के वो एंटागोनिस्ट हो सकते हैं और वो हमारे सिनर्जिज्म भी हो सकते हैं। सिनर्जिज्म मतलब मान लो यहाँ पर ये दो ड्रग मिले और दोनों ने एक दूसरे का इफेक्ट बढ़ा दिया तो हमारी बॉडी में ये हेल्पफुल चीज़ हो गई। दूसरी वही है कि मान लो एग्जाम्पल के लिए एफिड्रा और कैफीन, एफिड्रा हमारा हर्ब हो गया, कैफीन हमारा हो गया एलोपैथिक, ये दोनों मिलकर बीपी को बढ़ाते हैं। अब मान लो कोई एक ऐसा बंदा है जिसका बीपी बहुत ज़्यादा डाउन है और अचानक से उसमें कुछ नहीं है, तो हो सकता है कि एफिड्रा कैफीन अगर इसको मिल जाए तो ये साइड इफेक्ट जो बीपी बढ़ाने वाला है वो हमारे यहाँ पर एज हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसका कोई प्रॉपर ऐसा आंसर नहीं है कि आपको यही लिखना है, ये एज अ मतलब रीजनिंग टाइप क्वेश्चन थे कि how herbal drug interaction can be good, तो आपको यहाँ पर अपनी थ्योरी लिखनी है कि आपको क्या लगता है कैसे लगता है, तो वो यहाँ पर लिख दिया। बस आपको ऐसे खाली नहीं छोड़ने, क्योंकि यहाँ पर वो एग्जामिनर जो होता है वो आपकी राय मानता है कि आपको क्या लगता है, तो बस आपको वही लिख के आना है। और इससे आपको लग रहा है कि हाँ अगर किसी का बीपी बढ़ रहा है और मान लो कोई ऐसा बंदा है जिसका बीपी कम है तो उसको ये ड्रग फायदा करेगी क्योंकि वो इसके बीपी को नॉर्मल लेके आएगा। तो इस तरह ये चीज़ हमारे यहाँ पे काम कर जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा आता है कि यहाँ पर जो हमारे न्यूट्रास्यूटिकल्स थे तो उसमें वो कौन न्यूट्रास्यूटिकल्स हमारी बीमारियों में कैसे हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर पहला हमारा डायबिटीज़ है। तो देखो ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया, लेकिन आप जब एग्जाम में आएगा तो आपको डायबिटीज़ की डेफिनेशन लिख देना कि डायबिटीज़ एक्चुअल में होता क्या है, डायबिटीज़ मेलाइटस क्या होता है। और उसके बाद एग्जाम्पल में हमारा आइसोफ्लेवोनॉइड्स हो गया और मैग्नीशियम हो गया। तो आइसोफ्लेवोनॉइड्स हमारा क्या करता है, बीटा सेल जो होते हैं पेनक्रियाज के, उसके फंक्शन को बढ़ा देगा, जिससे हमारा इंसुलिन वगैरह बढ़ेगा और वो हमारे डायबिटीज़ में ठीक करेगा। मैग्नीशियम हमारा इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देगा, तो जब इंसुलिन हमारा कम होगा बेसिकली, लेकिन वो इंसुलिन क्या काम करता है, इंसुलिन हमारा शुगर लेवल जो है उसको कम करेगा, यानी कि डायबिटीज़ को हमारा मेंटेन करके रखता है। कैंसर में हमारी कैसे हेल्प करते हैं, तो कैंसर की भी आप यहाँ पे डेफिनेशन जरूर लिख देना। बाकी इसमें जो हमारे फ्लेवोनॉइड्स होते हैं वो एज ए एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करेंगे। बाकी कीमो प्रिवेंटिव हमारे जो मतलब प्रिवेंट करने का, हमको बचाने का काम करेंगे। फिर हमारे यहाँ पर हो गया लाइकोपीन हो गया, तो ये डीएनए सेल को थोड़ा सा डैमेज करेंगे हमारे। तो आपको पता है कि भाई कैंसर में सेल ज़्यादा बनते हैं तो सेल की ग्रोथ को ये हमारे एक तरह से रोकेंगे, ठीक है। तो ये हमारे हो गया लाइकोपीन और ये हमारे बेसिकली फ्रूट एंड वेजिटेबल में पाया जाता है। तो ये दो बीमारी हो गई जिसमें मैंने शॉर्ट में आपको दो ड्रग के नाम बता दिए, दो दो जो कैसे हमारे मतलब न्यूट्रास्यूटिकल्स हैं ये हमारे, और ये कैसे हमारी इन बीमारियों में हमारी हेल्प करते हैं। तो इस तरह आप बनाकर लिख के आ सकते हो। अब यहाँ पर हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन बनता है, possible side effect and interaction. तो ये भी क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि तो यहाँ पे मैंने वैसे तो और भी ड्रग थे, मैंने दो ही सिर्फ एग्जाम्पल ले लिए हैं आपको समझाने के लिए। इसमें आपको दिख जाएंगे बहुत सारे, मतलब यहाँ पे दिख जाएंगे ये हैं, तो मैंने सिर्फ दो यहाँ पर ले लिए।
तो यहाँ पर हमारा है गिनको बिलोबा, तो ये एक तरह से हमारा चाइनीज़ वाला ड्रग है, और मतलब चाइनीज़ एक तरह से हर्बी हमारा है तो हर्बी वाला, लेकिन ये थोड़ा सा अजीब लगता है तो इसलिए एग्जाम में आ जाते हैं, तो मैंने ये आपको यहाँ पे डाल दिया। तो इसके साइड इफेक्ट में हमारे आ जाते हैं एलर्जिक स्किन केयर, यानी कि स्किन केयर की एलर्जी वगैरह हो सकती है यहाँ पर, और जी आई कंप्लेंट, जी आई में कंप्लेंट वगैरह आ सकती हैं, हार्ट अटैक होने के चांस भी हो सकते हैं। इंटरेक्शन क्या है, अगर ये गिनको लिवा है, अगर इसको आइबुप्रोफेन के साथ देते हैं तो हमारी ब्लड क्लॉटिंग हो जाएगी, डाउन हो जाएगी, और अगर इसको हम थायजाइड के साथ देते हैं तो हमारा बीपी जो है बढ़ जाएगा। तो ये इसके इंटरेक्शन हो गए कि कैसे काम करते हैं। मैंने टू द पॉइंट लिखे हैं, आप चाहो लैंग्वेज बनाकर इसको बड़े आराम से लिख के आ सकते हो। एफेड्रा के बारे में बात करें तो ये मैंने दो क्वेश्चन चुने थे। इफेक्ट की बात करें तो यहाँ पर ये लीवर डैमेज मतलब कर सकता है, फिर हेडेक हो सकता है हमारा, एंजाइटी, हाइपरटेंशन, ये सब हो सकता है। इंटरेक्शन की बात करें, अगर एफेड्रा को कैफीन के साथ देते हैं तो बीपी बढ़ जाएगा, और अगर हेलोथेन के साथ देते हैं तो ये कार्डियक अरिथमिया कॉज कर सकता है, यानी कि हमारी जो हार्ट बीट है उसको इरेगुलर करने का ये काम कर सकता है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब हमारा सेवनटीन बात आता है और हमारी यूनिट थर्ड यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। तो क्वेश्चन है हमारा डिफाइन हर्बल कॉस्मेटिक। तो देखो हर्बल कॉस्मेटिक क्या होता है कि it is defined as the beauty product which passes desirable physiological activity such as skin smoothing, appearance enhancing properties with the help of herbal ingredient. तो देखो कॉस्मेटिक का आप जानते हो, यानी कि जो भी मतलब ब्यूटी पार्लर में या जो लेडीज़ों के लिए जो भी मोस्टली, वैसे तो लड़कों के लिए भी होता है लेकिन मोस्टली लेडीज़ों के नाम से ही जाना जाता है, तो जो भी उनके लिए ऐसे सामान होते हैं उसको हम कॉस्मेटिक बोलते हैं। अब यहाँ हर्बल वर्ड लग गया, मतलब ये सारे के सारे हमारे कौन से होंगे, जो हमारे हर्बल इंग्रीडियंट की मदद से बने होंगे, यानी कि उनके अंदर जो सामान मिला होगा, सब्सटेंस मिले होंगे, वो हमारे हर्बल वाले होंगे, हर्ब्स वाले होंगे। अब डिफाइन कैसे करेंगे, तो वही है कि ये हमारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं एक्चुअल में, जो इनके पास क्या होता है, डिजायरेबल फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी होती है। फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी भाई जरूरी है, मान लो कोई क्रीम है तो वो अगर क्या कर रही है, गोरा कर रही है, या कोई क्रीम है वो अगर एक्ने मुहासे वगैरह को ठीक कर रही है, तो भाई इसके पीछे कुछ तो भाई फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी होगी, ऐसा तो नहीं कि अपने आप ही कर रही है। तो वही है कि उसके पास क्या हो, डिजायरेबल फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी हो, जैसे वो स्किन को स्मूथ करे हमारी, फिर अपीयरेंस को अच्छा दिखाए जो मैंने बताया गोरा करने वाली या वैसी क्रीम हो गई, और प्रॉपर्टीज़ कुछ और चीज़ों को ठीक करे। तो एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ लिख सकते हो बनाना पल्प, या इसमें और भी आ जाते हैं पाइनएप्पल पल्प हो गया, एरोवेला पल्प, मतलब एक तरह से ड्राई स्किन अपनी जब सूख जाती है स्किन तो उस कंडीशन में हम इसका यूज़ करेंगे जो आपका मॉइस्चराइज क्रिएट करेगी आपके स्किन को। तो ये हमारे हर्बल वाले यहाँ पर हो गए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर एटीन क्वेश्चन हमारा यहाँ पे आता है, define antioxidant with the example. Example के साथ आपको बनाने हैं। तो एंटीऑक्सीडेंट्स बेसिकली क्या होते हैं कि these are those substance which prevent the oxidation of medicinally active compound, यानी कि कोई भी हमारा मेडिसिनली एक्टिव कंपाउंड है तो उसमें क्या करना है, ऑक्सीडेशन नहीं होने देनी है। अब आपको पता है ऑक्सीडेशन एक तरह से हमारा क्या है, केमिकल डिग्रेडेशन होती है, जिसमें क्या होता है कोई भी हमारा सबस्टांस है वो हमारा क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है और एक तरह से खराब हो जाता है, उसी को हम बचाना है। एग्जाम्पल जैसे रेंसिडिटी हो जाती है फैट्स एंड ऑयल की, तो रेंसिडिटी में क्या होता है, सड़ जाना किसी चीज़ का, तो वही हमारी है, तो उसको यहाँ बचाने के लिए हम एंटी का यूज़ करते हैं। अब कुछ हमारे इसमें हो गया जैसे एजॉर्बिक एसिड हो गया, फिर बी एच ए हो गया, ब्यूटिलाइटेड हाइड्रोक्सी एनिसोल, या बी एस टी हो गया, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टोलिन हो गया। अब इसमें एक और आ जाते हैं जैसे हमारे लिक्वेरिस हो गया और पोमग्रेनेट, ये हमारे हब्स हो गए जो हमारे एज अ एंटीऑक्सीडेंट हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो एंटीऑक्सीडेंट आप यहाँ पे समझ गए होंगे। नाइनटीन क्वेश्चन हमारा आता है general approach for skin care cosmetic. तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट था, ए के टू का ही है ये पिछले साल वाला, तो इसमें कैसे क्या करोगे, तो यहाँ पर बेसिकली पूछा general approach for skin care cosmetic. Skin care जो कॉस्मेटिक्स हमारे होते हैं स्किन केयर वाले, उनके लिए क्या क्या अप्रोचेस, कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो वैसे तो अप्रो अगर वैसे देखा जाए कि भाई इनका यूज़ पूछा जाएगा तो स्किन को अच्छा बनाते हैं, इफेक्टिव बनाते हैं, और इस तरह आप लिख सकते हो। और देखा जाए कि क्या क्या करना है, कैसे करना है, तो बेसिकली क्या कर सकते हैं, वॉश योर फेस, क्लींजिंग पहला हमारा हो गया स्किन केयर का, फिर टोनर हम यूज़ कर सकते हैं, सीरम भी हमारा इसका हो गया, फिर आई क्रीम यूज़ कर सकते हैं, फिर मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ कर सकते हैं, फिर फेस ऑयल, और लास्ट में हम जो है सन स्क्रीन यूज़ कर सकते हैं और बाहर निकल सकते हैं, जो हमारी एंटी एजिंग से हमको बचाता है, यानी कि जो मतलब चेहरा ज़्यादा बुढ़ापा दिखने लगता है, तो अगर हम सन स्क्रीन वाली क्रीम यूज़ करते हैं और धूप में निकलते हैं तो चेहरा हमारा सेफ रहता है। तो ये सब एक तरह से आप इनके यूज़ भी बता सकते हो। मॉइस्चराइजिंग है आपके ड्राई जब स्किन हो जाती है तो उससे आपको प्रिवेंट करने में आपकी हेल्प करेगी। तो इस तरह आप इन सब चीज़ों को यहाँ पर बता सकते हो, ठीक है। तो इसके बारे में लड़कियाँ तो सारी की सारी लिख के आई जाएंगी जब भी कुछ भी आएगा ऐसे। बस यही है मेरा मोटिव कि आप खाली कुछ मत छोड़ के आओ, आप कहीं भी कुछ भी हो आप बस लिख कर यहाँ पे आ सकते हो। ट्वेंटी क्वेश्चन हमारा आता है डिफाइन हर्बल एक्सीपिएंट, और हर्बल एक्सीपिएंट के बारे में और भी बहुत सी बातें हैं, सारी हम जान जानेंगे। तो जैसे आपने नॉर्मल उसमें जो हमारा पिछली साल वाला इंडस्ट्रियल फार्मेसी थी, नॉर्मल आपने पढ़ा होगा टैबलेट इन सब के बारे में। तो एक्सीपिएंट्स हमारे क्या होते हैं बेसिकली वही कि इनमें कोई खुद का फिजियोलॉजिकल एक्शन नहीं होता, लेकिन ये क्या करते हैं कि ये हमारे जो मेन ड्रग है उसके साथ मिलेंगे और डोजेस फॉर्म को तैयार करेंगे, और डोजेस फॉर्म को तैयार करने के बाद उसमें अच्छी अच्छी एक्टिविटी, उसकी स्टेबिलिटी बढ़ाएंगे, उसकी मतलब प्रिजर्वेटिव, ये सब चीज़ों को बढ़ा देते हैं। तो वही हमारे यहाँ हर्बल एक्सीपिएंट कि those agents which have no pharmacological activity and use in the preparation of herbal dosage form, for example मतलब फॉर कार्ड, इसको हम एक्सीपिएंट बोल सकते हैं, एडिटिव्स भी बोल सकते हैं और फार्मास्यूटिकल एड्स भी बोल देते हैं। आपने ये चीज़ पढ़ा होगा। तो इनके पास खुद कोई एक्शन नहीं है, लेकिन ये क्या करेंगे, हर्बल डोजेस फॉर्म को बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर जैसे हमारा वाइंडर हो गया, तो इसमें अकेसिया जेलेटिन हो गया, तो इनके खुद के कोई रोल नहीं है, लेकिन जो हर्बल पूरा डोजेस फॉर्म होगा उसको बनाने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। अब इनके क्वेश्चन आ जाता है सिग्निफिकेंस ऑफ हर्बल एक्सीपिएंट्स। तो हर्बल एक्सीपिएंट्स हमारे क्या होते हैं बेसिकली डोजेस फॉर्म को प्रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। फिर ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं, मतलब इनके खुद के नुकसान नहीं होते, चीपर भी होते हैं और नॉन टॉक्सिक वगैरह होते हैं। तो इनके सिग्निफिकेंस है, क्या यूज़ कैसे क्या चीज़ है। एडवांटेज की बात करें तो ये हमारे सेफ हैं, do not produce any side effect, वही हो गया। स्टेबिलिटी हमारी हाई करते हैं डोजेस फॉर्म की, एक्यूरेसी बढ़ाते हैं और फाइनली तो डोजेस फॉर्म बनाने में वही हमारी हेल्प करते हैं। ट्वेंटी वन क्वेश्चन हमारा आता है डिफाइन प्लांट स्वीटनिंग एजेंट। तो प्लांट स्वीटनिंग एजेंट्स क्या होते हैं? तो these are those substance which are added to the drug formulation to mask it bitter taste. तो जैसे हमारे नॉर्मल था उधर वही सारी चीज़ें यहाँ पर है, बस हमारे जहाँ जहाँ ड्रग हो वहाँ वहाँ आपको हर्ब जो है एज अ एज्यूम करके सोच लेना है। तो जो भी हमारे हर्बल डोज फॉर्म है उसमें जो कोई भी ड्रग हमारा हर्ब्स है जिसका बिटर टेस्ट होता है यानी कि कड़वा टेस्ट होता है, उसको मास्क करने के लिए हम स्वीटनिंग एजेंट्स का यूज़ करते हैं। और ये जो ऐसे स्वीटनिंग एजेंट्स है जो बेसिकली हमारे प्लांट सोर्स से हमको मिले होंगे, ये बात आप जरूर ऐड कर देना।
मतलब लिख सकते हैं कि हाँ it obtain naturally, ये हमको नेचुरली प्राप्त होता है। एग्जाम्पल हमारा ग्लूकोज हो गया, सुक्रोज हो गया। बाकी ये हमारे नॉन टॉक्सिक होने चाहिए, कंपेटेबल हो हमारे उसके साथ में और चीप एंड ईजिली अवेलेबल। तो ये हमारे हो गए प्लांट स्वीटनिंग एजेंट्स। एग्जाम्पल सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल गया होगा। अब हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आता है यहाँ पे। हाँ हाँ टेंशन मतलब ट्वेंटी टू क्वेश्चन बनाना ही छूट गया था, ट्वेंटी वन के बाद डायरेक्ट ट्वेंटी थ्री फिर फोर है, तो ये मत सोचो क्वेश्चन छूट गया, क्वेश्चन आपको सारे के सारे यहाँ पे कराए जा रहे हैं। तो इसमें हमारा आता है define binder and diluent with example. तो बाइंडर हमारे बेसिकली क्या आपको पता है, बाइंडर का काम होता है कि ये जो कोई भी हमारा ड्रग है और जो हमारे एक्सीपिएंट्स होते हैं इनको आपस में जोड़ने का काम करेगा, तो ये हमारा बाइंडिंग हो गया, यानी कि इंक्रीजिंग का बॉन्डिंग। देखो डेफिनेशन आप बना के लिखे आना, आपको ये सब चीज़ें जानते हैं। एग्जाम्पल लिख दो कि एग्जाम्पल अकेसिया गम हो गया, फिर ट्रैगोकैंथ हो गया। डाइल्यूएंट की बात करें तो ये बेसिकली क्या करता है, ये हमारे को प्रॉपर मतलब एक तो फ्लो प्रॉपर्टी प्रॉपर पहुंचाएगा, फिर जो कोई भी आपको बताया डाइल्यूएंट का बेसिकली काम क्या होता था कि एक तरह से बल्क फॉर्म पूरा कराता है, यानी कि जितना हमको चाहिए होता है ड्रग उतना ये पूरा पहुंचाने का हमारा काम कर रहा था। बाकी तो वैसे ही हमारा डाइल्यूएंट ओवरऑल जो टैबलेट की प्रॉपर्टीज थी उसको पूरा फुलफिल कर रहा था, जैसे उसकी कोहेशन चिपकने वाली प्रॉपर्टीज़ को अच्छा कर रहा था, फ्लो प्रॉपर्टीज़ को अच्छा कर रहा था। तो ये हमारे डाइल्यूएंट की तरह यहाँ हो जाएगा। एग्जाम्पल हमारा लैक्टोज हो गया, स्टार्च हो गया, मैनिटोल हो गया, ये हमारे एज अ डाइल्यूएंट वर्क करेंगे। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हमारा आता है डिफाइन हर्बल फॉर्मुलेशन। तो हर्बल फॉर्मुलेशन क्या होता है यहाँ पर, तो चलो इसी नाम से समझ लेते हैं। यहाँ पर वर्ड है हमारा हर्बल, यानी कि हमारे हर्ब्स की बात हो रही होगी। यहाँ पे वर्ड है फॉर्मुलेशन, और फॉर्मुलेशन क्या होती है कि कोई भी हमारा जो पूरा डोजेस फॉर्म बन के तैयार होता है उसी को हम फॉर्मुलेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है कि it means a dosage form, ये हमारी एक डोजेस फॉर्म विच कंसिस्ट है जो हमारी कंटेन कर रही है one or more herbs to provide specific nutrition, cosmetic benefit and mean for use to diagnose, treat and वो, यानी कि ये हमारा ऐसा कोई भी फॉर्मुलेशन है, डोजेस फॉर्म है जो हमारी एक दो या दो या दो से अधिक हमारे हर्ब्स को कंटेन करती है। और इसका मतलब क्या है कि ये हमारे न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगी, कॉस्मेटिक बेनिफिट भी प्रोवाइड करेगी, और साथ में ये हमारी ट्रीटमेंट और डायग्नोस्टिक वगैरह में भी हेल्प हमारी करेगी ह्यूमन बॉडी के अंदर, यानी कि एक तरह से ट्रीटमेंट में हेल्प करेगी। तो ये हमारे हर्बल फॉर्मुलेशन हो गए। जहाँ भी आपको एग्जाम्पल ना समझ आए बस चिपका के आता हो तुलसी वाला, तो यहाँ पर हर्बल सिरप हमारा हो गया एग्जाम्पल, जैसे टलसी कॉफ हो गया तो हमारा तुलसी के द्वारा सिरप बना होता है, तो हर्बल सिरप हमारा हर्बल फॉर्मुलेशन का एग्जाम्पल हो गया। अब इसी के बाद ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आता है हमारा डिफाइन हर्बल सिरप क्या होता है। तो herbal syrup is a concentrated solution of a sugar. अब आपको बताया कोई भी जो हमारा है वो कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन होता है शुगर का। बाकी डेफिनेशन आप बना के लिखा होगे, सिरप ये है वो है लिक्विड वो, मैंने डायरेक्ट आपको यहाँ फॉर्मुलेशन दे दी कि कौन कौन सी चीज़ के द्वारा मिलकर बना होता है, आप बड़े आराम से लिख सकते हो। पहले नंबर पे हमारा शुगर और सुक्रोज प्रेजेंट होता है, कितना परसेंट होता है चलो कमेंट करके बताओ, देखते हैं कितने लोगों को पता है। बाकी फिर इसमें प्योरीफाइड वाटर मिला होता है, फिर मेडिसामेंट, फिर प्रिजर्वेटिव, फिर कलरिंग एजेंट और फ्लेवरिंग एजेंट। आप इन सबको मिलाकर सिरप बना के भी आ सकते हो एग्जाम में, तो ये सब चीज़ें भैया आप लिख के आ सकते हो। फिर आता है इसमें डिफाइन हर्बल टैबलेट, तो ये हमारी वही है, डेफिनेशन वही है, बस यहाँ पे जो कंटेंट हमारा वो हर्ब वाला यूज़ करना है, बाकी सारा सेम है जो आप पहले पढ़ चुके हो। Tablet are compressed solid unit dose form है, फॉर्म ऑफ हर्बल मेडिसामेंट से बनी हुई है अलॉन्ग विद फार्मास्यूटिकल, वही है हमारे एक्सीपिएंट मिला दिया, हमारे हर्बल की मेडिसिन मिला दी और हमारे क्या है कंप्रेस करके दोनों को हम बना देंगे, हमारी टैबलेट यहाँ पे बन जाएगी। अब क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स आता है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
डिफाइन फाइटोसोम्स। फाइटोसोम्स के बारे में आपको बताना है यहाँ पर। तो फाइटोसोम अगर वर्ड इसको देखें तो इसको हम जो है हर्बोसोम नाम से भी जानते हैं और ये हमारा एक्चुअल में नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम के अंदर यहाँ पे आता है। अब ये नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम क्या होती है, मैंने इसका अलग से नहीं दी, लेकिन ये इसलिए मैंने यहाँ पे बता रहा हूँ आपको कि इसमें क्या होता है, हमारे स्पेशल टाइप के ड्रग्स बनाए जाते हैं। ड्रग्स कैसे, जैसे मान लो ये ह्यूमन बॉडी है, तो अब मान लो कि आपने कोई भी एक दवा दी, मान लो आपने पैरासीटामोल या आपने कोई भी बुखार की कोई भी दवा दे रहे हो, तो वो आपकी पूरी बॉडी में जाएगी, फिर आपके ब्लड में जाएगी, देन वो पूरी बॉडी में इधर उधर ट्रांसफर करने के बाद वो अपना एक्शन वगैरह शो करेगी। लेकिन जो हमारा नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है ना, ये बेसिकली इस तरह का सिस्टम होता है कि जो हमारा एक स्पेशल एरिया है, अफेक्टेड एरिया है, ये उसी अफेक्टेड एरिया में जाएगा और जो भी इसका ड्रग होगा वो वहाँ पर उसको रिलीज़ करेगा और फिर अपना एक्शन काफ़ी अच्छा देगा, क्योंकि वो ड्रग हमारी पूरी बॉडी में न जाके जो उसका एक्चुअल में अफेक्टेड एरिया है, जहाँ पर वो बीमारी है, उस पर्टिकुलर एरिया में जाके उस ड्रग को क्या कर रहा है, डिलीवर कर रहा है, पहुंचाने का काम कर रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम। मैंने आपको ओरली बता दिया, डेफिनेशन आप खुद से बना के लिख के आ जाना। बाकी जो हमारा ये नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है ये लॉन्ग में भी आ जाता है, इसको आप पढ़ लेना। तो जो हमारा एनडीडीएस है इसका एग्जाम्पल था हमारा फाइटोसोम, तो उसी फाइटोसोम्स के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। तो phytosomes are the NDDS which contain bioactive phyto constituent, यानी कि ये हमारे प्लांट का जो हर्ब्स का हमारा एक्चुअल पार्ट है जिसके अंदर वो हमारी प्रॉपर्टीज है उसको ये कंटेन करता है और वो हमारा फॉस्फोलिपिड के द्वारा क्या होता है, सराउंडेड होता है। जैसे मान लो ये अगर ड्रग है हमारा, ये हमारा हर्ब के द्वारा निकाला गया है और ये ऐसा पार्ट है जिसमें क्या है हमारी एक्टिविटी है, यानी कि एक्टिव कंस्टिट्यूएंट जो अपना बॉडी में जाके एक्शन दिखाएगा। तो उसके ऊपर यहाँ पे फॉस्फोलिपिड की इस तरह से लेयर है। अब आपको बताया कि फॉस्फोलिपिड की ये लेयर हो गई, यानी कि ये हमारा लाइपोफिलिक हो गया। तो अब अगर हम इस ड्रग को देंगे तो हमारा ये क्या करेगा, ईजिली किसी भी सेल को ईजिली क्रॉस कर जाएगा, क्योंकि इस पर फॉस्फोलिपिड की लेयर है, यानी कि जो हमारी सेल मेम्ब्रेन होती है उसी तरह का ये हो गया। तो ये ईजिली हमारे किसी भी जगह को क्रॉस कर जाएगा और हमारी बॉडी में जाके जो पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पे बीमारी है वहाँ पे जाके अपने आप को पहुँचाएगा, टारगेटेड साइड पे पहुँचाएगा। तो ये हमारे फाइटोसोम जहाँ पर हो गए, विच कंटेन, ये वर्ड आप लिख के आ जाना कि ये एनडीडीएस के अंदर आता है और ये बायोएक्टिव फंक्शन को कंटेन करता है, साथ में ये फॉस्फोलिपिड द्वारा सराउंडेड होता है। तो ये इसका एग्जाम्पल यहाँ पर हो गया। एग्जाम्पल में हमारे गिनसेंग और करक्यूमिन के बनाए जाते हैं, ये एक्चुअल में नहीं है, इनके द्वारा हमारे फाइटोसोम वगैरह पूरे इस तरह तैयार किए जाते हैं। बात में साथ में यहाँ पे और आ जाता है, वो आता है यहाँ पर ये क्वेश्चन जो ए में आया था कि determine the utility of phytosome over other formulation, या कि जो बाकी की फॉर्मुलेशन है उनके मुकाबले हमारे इसका ज़्यादा मतलब यूज़ यूटिलिटी ज़्यादा क्यों है फाइटोसोम्स की। तो वही है कि it has a various advantage over conventional dosage form से काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज है, क्योंकि it cure a disease by targeting the affected area in patient body, यानी कि जो पेशेंट की बॉडी है उसका जो ये एक्चुअल में क्या करता है, टारगेटेड साइट पर जाएगा और वहाँ जाके अपना जो ड्रग है उसको क्या करेगा, डिलीवर करेगा। तो इसलिए ये हमारा काफ़ी ज़्यादा मतलब इफेक्टिव हो जाता है। वही डेफिनेशन जो मैंने आपको बताई वो यहाँ पे आपको लिखी भी मिल गई है। साथ में इसके क्लिनिकल इफेक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं, बेटर स्टेबिलिटी होती है, लो टॉक्सिसिटी होती है, एंटीऑक्सीडेंट।
प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं और भी काफ़ी ज़्यादा इसके हमारे यूज़ होते हैं, तो वो आप यहाँ पे लिख के आ सकते हो। अब हमारा क्वेश्चन यहाँ आता है question number twenty seven, list the parameter of evaluation of herbal medicine tablet. तो हर्बल टैबलेट के लिए पैरामीटर्स लिखने थे, तो डिफाइन मैंने नहीं किया, आप इसको थोड़ा थोड़ा दो दो बातें लिख के आ सकते हो। बट यहाँ पर है कि हमारे अपीयरेंस हो गया, फ्राइबिलिटी टेस्ट हो गई, डिजोल्यूशन हो गई, ड्रग कंटेंट यूनिफॉर्मिटी हो गई। तो ये सब आप पहले से जानते हो। अपीयरेंस कैसा दिखने में, फ्राइबिलिटी टेस्ट में वही हम पच्चीस मतलब आपको बताया चार मिनट तक घुमाते हैं, सॉरी हमारे जो अपैरेटस होता है उसमें क्या करते हैं, हम अपनी टैबलेट को इस तरह डाल देते हैं, फिर हम चार मिनट तक घुमाते हैं, एक मिनट पच्चीस बार घूमता है, टोटल सौ राउंड लगाते हैं, उसके बाद देखते हैं कितना कंटेंट से निकला। तो ये सब फ्राइबिलिटी टेस्ट है, उसकी एक तरह से हम क्या देखते हैं कि वो झड़ कितनी रही है, यानी कि उसके अंदर का वो पार्ट है ऊपर से कितना छूट रहा है। डिजोल्यूशन ये आप जानते ही हो भाई, डिजोल्व कितनी देर में हो रही है हमारी ड्रग कंटेंट, यानी कि उस पूरे टैबलेट के अंदर मेन पार्ट कितना है। तो ये हमारे कुछ एवेल्यूशन के पैरामीटर थे। लॉन्ग में आएगा तो आप लिख के आता है ना, शॉर्ट में बस आपको लिस्ट करने तो आप नाम यहाँ पर लिख के आ सकते हो। देन हमारे यहाँ पर आता है ट्वेंटी एट क्वेश्चन नंबर, और यहाँ से हमारी ऑफिशियली क्या हो रही है, यूनिट फोर्थ स्टार्ट हो रही है, और यूनिट फोर्थ फिफ्थ को ज़्यादा नहीं है पर जो भी हम यहाँ पर अपना पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर पहली हमारी डेफिनेशन आती है कि डिफाइन पेटेंट। तो पेटेंट वर्ड आपको पता है सिंपली यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी जो हमारा टर्म है, मान लो कोई भी चीज़ ऐसी है जो आपने इन्वेंट किया, तो बस आप क्या कर सकते हो कि उस पर आपका एक लीगल राइट होता है कि आप उसको प्रिवेंट करके रख सकते हो कि कोई और उस चीज़ को ना बना पाए, और कुछ सालों के लिए आप ऐसा कर सकते हो, उसको हम एक तरह से पेटेंट बोल देते हैं। चलो इसको ऐसे समझो, लेट करो कि आपने क्या किया, आपका पूरा एक ग्रुप है या कंपनी है, और उन्होंने क्या किया, एक ड्रग की खोज की और उसमें लगभग आपका जो है दो तीन करोड़ का खर्चा और आपके आठ दस साल बड़े आराम से लग गए। अब जब आपने वो ड्रग खोज कर ली और आपका पूरा का पूरा एकदम तैयार हो गया, तो अब क्या करोगे, अब वो ड्रग से आप क्या चाहोगे, आपने मान लो दो तीन करोड़ खर्च कर दिए, आपने इतने साल लगा दिए, तो अब भाई आप रुपये भी तो चाहोगे जो आपने इतने सालों से दे रहे थे, मेहनत कर रहे थे। तो उसके लिए आप क्या करोगे कि आप उस ड्रग का करा लोगे पेटेंट। अब पेटेंट में क्या होगा कि वो ड्रग आपके नाम पर रजिस्टर्ड हो जाएगी लगभग बीस या पच्चीस साल के लिए, और इस साल में क्या होगा कि अब ये जो ड्रग है अपना, जो आपका ये फॉर्मूला है, वो और कोई नहीं बना सकता। पता तो सबको है, लोग कहते हैं कि भाई फॉर्मूला नहीं पता होता, फॉर्मूला तो भाई पीछे ही लिखा होता है जो ड्रग वगैरह है, पर वो क्या होता है मतलब एग्जैक्ट पूरा नहीं होता, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कोई और उस चीज़ को नहीं बना सकता, ना वो आपकी कंपनी के नाम से ना किसी भी चीज़ से वो नहीं बना सकता। और लगभग बीस पच्चीस साल तक क्या होगा कि आपका जो वो फॉर्मूला है वो आपके पास रहेगा और आप उसको बना बना के बेचोगे, और जो भी अमाउंट है जब तक आपका पूरा प्रॉफिट ना निकल आए। और जब आपका पूरा प्रॉफिट निकल आता है उसके बाद क्या होता है कि अब वो फॉर्मूला गवर्नमेंट क्या करेगी, पब्लिक एक तरह से, और जो दूसरी कंपनियां हमारी एक्स्ट्रा वाली कंपनियां वो क्या करेंगे, वो जो आपने खोज की यहाँ पर जो आपने दो तीन करोड़ खर्च किया वो फॉर्मूला डायरेक्ट उठाएंगे और यहाँ पे उस दवा को बना के दे देंगे। तो अब यहाँ पर क्या होगा, ये जो ड्रग थी वो भाई अपने प्राइस में चल रही है, और जो ऐसी दवाएं जो क्या होगा इन फॉर्मूले द्वारा मिलकर बनी, इसको हम जेनरिक मेडिसिन बोलते हैं। ये टर्म शायद आपने बहुत बार सुना होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, जेनरिक मेडिसिन बोलते हैं। यानी कि जो बीस पच्चीस साल बाद जब उस दवा का पेटेंट खत्म हो जाता है तो उस दवा को क्या करते हैं, दूसरी कंपनियां छाप कर और यहाँ बना देती हैं। तो भाई इनका बहुत रुपये लग रहा था क्योंकि इन्होंने तो भाई अपनी आर एन डी में खर्च किया था, अपने लोगों में खर्च किया था, टाइम में खर्च किया, लेकिन इनका तो कुछ नहीं किया, इन्होंने तो वो फार्मूला लिया और बस उसको डायरेक्ट मैन्युफैक्चर कर दिया, तो ये सस्ते में बना देंगे। तो इन दवाओं को हम जो है जेनरिक मेडिसिन बोलते हैं, यानी कि इन्हीं की एक तरह से सेम यहाँ पर इन्होंने बना दिया जब इनका पेटेंट खत्म हो जाता है। तो पेटेंट ये होता है कि जब तक इनका पेटेंट है बीस या पच्चीस साल तक, तब तक कोई और उस दवा को नहीं बना सकता, वो उनके हक में चली गई। तो ये हमारा पेटेंट यहाँ पे कहलाता है। यहाँ पे आप समझ गए होंगे, और भी दो चार बातें आई होप आप लोगों को यहाँ पे समझ आ गई होंगी। तो पेटेंट हमारा ये होता है, लीगल राइट होता है किसी भी पर्सन का, तो वो अपने प्रिवेंट कर सकता है अपने आइडिया को या अपनी चीज़ों को। तो ये हमारा पेटेंट हो गया। यहाँ पर थोड़ा बहुत आप लिख के आ सकते हो, बाकी यही मार्केटिंग, सेलिंग, यूजिंग, ये सब चीज़ों से वो कोई और नहीं कर सकता है, सिर्फ वो कर सकता है। अब यहाँ पर एक टर्म आता है आईपीआर, जिसको हम बोलते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। तो ये भी हमारा पेटेंट की तरह ही होता है, इसमें भी हम पेटेंट कराते हैं, लेकिन इसमें कराते क्या है, अपने आइडिया को कराते हैं। अब जैसे लेट करो कि मान लो किसी के मन में ये आइडिया आया कि वो उड़ती हुई कार बनाएगा, भाई किसी के मान लो किसी के मन में ये मोबाइल आइडिया आया, मोबाइल जैसे आ रही हैं तो आजकल मोबाइल फोल्डेबल आने लग गए, तो मान लो किसी ने ये पेटेंट करा लिया कि हम ऐसा मोबाइल बनाएंगे जो चारों तरफ से सिर्फ स्क्रीन स्क्रीन होगी, भाई किसी ने आइडिया बना लिया। तो अब मान लो कि इन्होंने अपना इस आइडिया पे काम शुरू कर दिया किसी कंपनी ने, तो भाई उनका लाखों का खर्चा होगा, यहाँ पर करोड़ों का खर्चा होगा। तो इस टाइम पर कोई और उस चीज़ को ना चुरा ले, इसलिए क्या करेंगे, वो इस आइडिया को पेटेंट करा लेंगे। यानी कि उनके पास अभी कुछ नहीं है, तो उन्होंने सिर्फ ये आइडिया पेटेंट करा दिया कि भाई हम इस चीज़ पर काम कर रहे हैं, कोई और प्लीज़ इस पर काम ना करे, क्योंकि भाई हम काम करें तो हमारा बहुत खर्चा हो रहा है, आप भी करोगे मान लो, और मान लो आपका पहले बन गया तो इनका खर्चा तो बिगड़ गया, बेकार गया। तो इसलिए इस आइडिया को भी हम क्या करा सकते हैं, पेटेंट करा सकते हैं। जब आपके पास मान लो रुपया नहीं है या कुछ भी दिक्कत है, तो आप उस आइडिया को पेटेंट करा लो। तो वो हमारा आता है इसी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के तहत कि यहाँ पर आप अपना जो आइडिया है, जो आपकी इन्वेंशन क्रिएशन आप जो करना चाह रहे हो, जो आप कर रहे हो, उन सबको भी आप यहाँ पेटेंट करा सकते हो कुछ लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो वो हमारे इसी आईपीआर के अंदर यहाँ पे आ जाता है। थर्ड नंबर पे हमारा आता है यहाँ पर फार्मर्स राइट क्या होता है बेसिकली। तो अंडर द एक्ट फार्मर को भी कुछ हमारे राइट दिए गए हैं जो भाई उनके हक के लिए हैं। तो जैसे उनके पास ये हक है कि वो सेव कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, सोक, एक्सचेंज, शेयर, सेल अपने किसको, सीड को, जो अपने बीज हैं उनको, और साथ में जो प्रोपेगेटिंग मटेरियल है, यानी कि जो उनकी प्रोपेगेटिंग मतलब होता है उपज करने वाला, मतलब खेती करने वाला, तो वो खेती वगैरह की जो भी चीज़ें उन सबके उन्हें राइट मिले होते हैं। साथ में उनके पास ऐसा होता है वो रजिस्टर कर सकते हैं अपने आपको एज अ ब्रीडर। ब्रीडर मतलब ऐसे लोग जो क्या करते हैं, पालन पोषण करते हैं। मान लो कोई खेती है फार्मर, तो भाई अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं कि भाई हम फार्मर हैं, हम इन इन खेती कर रहे हैं, इस चीज़ों की हम क्या कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं। तो इस तरह वो करा सकते हैं अपने आप को। बाकी उनके पास ये भी राइट है कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आपने देखा ना फार्मर्स राइट है, फार्मर प्रोटेक्ट कर रहे हैं, फार्मर के राइट में अभी कितने बड़ा मतलब पंजाब में कितना बड़ा आंदोलन वगैरह हो रहा था जब मोदी जी ने कुछ फार्मर्स राइट में कुछ चेंज वेंज किया था उस टाइम पर, तो वो वायलेंस के खिलाफ भी अपने आप को तैयार कर सकते हैं और लड़ सकते हैं। तो ये सारे के सारे हक हमारे फार्मर भाइयों को दिए गए हैं और जो काफ़ी अच्छी चीज़ है हमारे लिए। फिर यहाँ पर आता है फोर्थ नंबर पर ब्रीडर्स राइट क्या होता है। तो ब्रीडर वर्ड पहले आप समझो, ब्रीडर ऐसे लोग होते हैं जो किसी का पालन पोषण करते हैं। एनिमल ब्रीडर अलग होते हैं जो एनिमल्स को पालते हैं, और प्लांट ब्रीडर अलग होते हैं जो प्लांट्स की खेती करते हैं, उसको हम ब्रीडर बोल सकते हैं, पालन पोषण करने वाले। जैसे हम लोगों के ब्रीडर हमारे पेरेंट्स हो जाते हैं, तो वही ये ब्रीडर्स हो जाते हैं हमारी चीज़ें।
तो यहाँ ब्रीडर लोगों को भी ये राइट दिया गया कि अगर वो किसी प्लांट को, कोई न्यू वैरायटी का प्लांट है, अगर वो उसकी खेती कर रहे हैं तो उनको ये मिल जाएगा कि हाँ तुम ही करो, कुछ सालों के लिए कोई और इसको नहीं करेगा, तुम्हारे पास आकर तुम अपने ये सब चीज़ें कर सकते हो। तो जैसे बाकी चीज़ों के लिए पेटेंट था, उसी तरह ब्रीडर्स राइट भी है कि भाई वो अपनी जो कोई भी न्यू प्लांट है या कोई वेराइटी वगैरह है स्पेशल उनके लिए, तो उनको सारे हक दिए गए हैं कि भाई तुम उनको अच्छे से रखो, हार्वेस्ट करो, कुछ करो और तुम्हारे ही नाम पर रहेगा एक तरह से पेटेंट। तो ये हमारे ब्रीडर्स राइट हो गया। फिर हमारे यहाँ पर आता है फिफ्थ नंबर है बायो प्रोस्पेक्टिंग चीज़, तो इसको हम बायोडाइवर्सिटी भी बोलते हैं नाम से। तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर हम नई नई चीज़ों की खोज कर रहे हैं, यानी कि it is a systematic approach for the discovery of new medicinal useful product, यानी कि यहाँ पर मेडिसिनली जो यूजफुल प्रोडक्ट है नए वाले, उनकी हम यहाँ पर खोज कर रहे हैं, डिस्कवरी कर रहे हैं by using the bio resources. Bio resource जैसे हमने प्लांट, माइक्रोब्स, इन सब चीज़ों का यूज़ करके यहाँ पे हम नई नई चीज़ों की अपनी खोजबीन कर रहे हैं, उसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, बायो प्रोस्पेक्टिंग बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारा ग्रोसियोफल्विन हो गया, तो ये एक एंटी फंगल ड्रग है और ये डिस्कवर किया गया था हमारे किसी सॉइल फंगस पेनिसिलियम ग्रिसोफिलम से। तो यहाँ पर यही है कि ये भी हमारा नेचुरल सोर्स है, इसके द्वारा हम यहाँ कुछ मेडिसिनल प्रोडक्ट यहाँ पर डिस्कवर कर रहे हैं, जैसे हमारी ये एंटी फंगल ड्रग हो गई। तो ये हमारा बायो प्रोस्पेक्टिंग चीज़ यहाँ पे कहलाती है, डेफिनेशन आप यहाँ पे समझ गए होंगे। अब यहाँ पर सिक्स पोजीशन पे आता है डिफाइन बायोपायरेसी। तो बायोपायरेसी एक्चुअल में क्या होता है कि यहाँ पर क्या है कि it is the practice of commercially exploitation of biochemical. आप सिंपल ऐसे समझो यहाँ पर देसी भाषा में कि आपको बताए हमारी बहुत ज़्यादा क्या है ट्रेडिशनल नॉलेज है, पुराने ज़माने की बहुत ज़्यादा ये सब नॉलेज है। तो आजकल लोग क्या कर रहे हैं कि उसका बिना परमिशन के यूज़ करके उसमें कुछ ना कुछ अनएथिकल काम कर रहे हैं। तो वही हमारी यहाँ पर कहलाती है बायो पायरेसी। बायो मतलब बायोलॉजी के फील्ड में, और पायरेसी मतलब आप जानते हो पायरेसी एक तरह से चोरी करना, ऑनलाइन चोरी, ये सब चीज़ें हमारी पायरेसी में आ जाते हैं, इलीगल काम करना। तो वही है कि it is an unethical and illegal exploitation, मतलब होता है शोषण करना या उल्लंघन करना, और अ वंस नॉलेज और a resource without prior consent of benefit. यानी कि मान लो मान लो यहाँ पे कोई चीज़ थी, ये मेरी है कुछ, अब यहाँ पर मेरा जो सामान है या कुछ भी चीज़ है उसका यहाँ पर कोई और यूज़ कर रहा है और मुझसे परमिशन भी नहीं लिया, मेरा यूज़ कर रहा है। जैसे यूट्यूब पर कॉपीराइट वाला सिस्टम है, मान लो मेरी ये वीडियो उठा कर कोई और अपने चैनल पर डाल देगा तो मेरे पास ये हक है कि मैं उस पर कॉपीराइट भेज सकता हूँ और उसकी ये वीडियो को हटवा भी सकता हूँ, तो ये मेरा हक है। तो उसको जो ऐसा काम करा उसको हम पायरेसी बोल सकते हैं कि भाई उसने ये गलत काम किया। जैसे मूवीज़ की बहुत पायरेसी चलती है, हॉल में जा रही है, हॉल पर लोग क्या कर रहे हैं उसको बना लेते हैं, अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लेते हैं और अपने अपने टेलीग्राम ग्रुप और इन सब चीज़ों पर शेयर करते हैं। तो ये हमारा बायो पायरेसी एक तरह से हो जाता है कि यहाँ पर हम अपने जो भी मेडिकल रिलेटेड चीज़ें हैं उनकी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पायरेसी कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप इसकी ये डेफिनेशन पढ़ सकते हो कि it is an unethical and illegal exploitation of one's knowledge और रिसोर्स विदाउट प्रायर कंसेंट, उसको बिना पता हुए और बेनिफिट शेयरिंग, और उसमें बिना बेनिफिट शेयर किए, यानी कि उसे पता है ना ही उसे कुछ फायदा दे रही हो, और इस तरह आप उनकी चीज़ों का यूज़ कर रहे हो। तो एग्जाम्पल के लिए biopiracy of African super sweet berries हो गई, और या हम बोल सकते हैं कि आपने पुष्पा मूवी देखी होगी तो वहाँ लाल चंदन की जो स्मगलिंग कर रहे थे वो भी एक तरह से बायो पायरेसी में आ जाएगा कि भाई सरकार को तो पता नहीं है, चुपचाप आप उसका इलीगल कर रहे हो, ना सरकार को उसका फायदा दे रहे हो ना कुछ, बस अपना यूज़ कर रहे हो। तो वो भी हमारे एक तरह से बायो पायरेसी के अंदर चीज़ यहाँ पे आ जाती है। तो ये सब आप यहाँ पर अच्छे से इसके बारे में पढ़ सकते हो, एग्जाम्पल भी मैंने आपको समझा दिया। चाहो तो लिख सकते हो Pushpa smuggling of a red sandalwood, यानी कि लाल चंदन की खेती।
ट्वेंटी नाइन हमारा क्वेश्चन आता है कि what do understand by evaluation of drug. Evaluation of drug से आप क्या समझते हो? तो it is define the confirmation of its identity and determination. भाई आप जानते हो इवैल्यूएशन क्या है, किसी भी ड्रग की आइडेंटिटी डिटर्मिनेशन करना, उसकी प्योरिटी, क्वालिटी, इन सब चीज़ों को पता करना, मॉर्फोलॉजिकल माइक्रोस्कोपी, ये सब हमारे इसके क्या हो गए एग्जाम्पल हो गए। अब यहाँ पर थर्टीन क्वेश्चन आता है, इसमें हमारे कुछ टर्म्स आते हैं, A S U, D T A B, A S U, D C C और शेड्यूल जे। तो ए एस यू वर्ड हमारा होता है आयुर्वेदिक, सिद्धा एंड यूनानी। डी टी ए बी हो गया हमारा ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड, और ये हमारा फॉर्म हुआ था सेक्शन थर्टी थ्री सी के तहत। और इसका काम क्या है कि ये हमारे central as well as state government को क्या करेगा, कोई भी एडवाइस वगैरह देता था इन सभी मैटर को, किससे रिलेटेड मैटर, आंसू। बस ये याद रखना है, डी टी ए भी वहाँ था, वो हमारा सब पे था, लेकिन यहाँ पे क्या है एग्जैक्टली जो हमारा आयुर्वेदिक सिद्धा यूनानी सिस्टम है उसके खिला-, उसके तहत जो भी हमारी एडवाइस होगी वो यहाँ पर ये देगा। उसी तरह आंसू डी सी सी है, तो ये भी हमारा सेक्शन थर्टी थ्री डी के तहत बनाया गया है और ये भी हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों को एडवाइस देगा। साथ में ये हमारा जो है आंसू डी टी ए भी इसको भी एडवाइस देगा, यानी कि जो हमारा ऊपर वाला सिस्टम था इसको भी एडवाइस देगा, किसके खिलाफ, कोई भी हमारा सिक्योरिंग यूनिफॉर्मिटी हो गई या कुछ एडमिट करना, कोई एक्ट वार्ड लगाना, तो इन सब के तहत हमारा ये जो डीसीसी वाला है ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी है, वो हमारे इन तीनों को क्या करेगी, एडवाइस करेगी। देन हमारे यहाँ पे आता है शेड्यूल जे के बारे में। तो शेड्यूल जे में क्या था कि यहाँ पर जो हमारा आंसू डी टी ए भी है, इन्होंने ये प्रपोज किया था कि जो कोई भी हमारे ड्रग हैं, पेटेंट वाले हों या प्रोप्राइटरी वाले हों, उन सबका क्लिनिकल ट्रायल्स कराना बहुत जरूरी है, कंपलसरी है। तो बस उसी को एग्जामिन करना है, कौन से वाले मेडिसिन का, जो हमारे आंसू वाले होंगे, यानी कि आयुर्वेदिक सिद्धा यूनानी वाले होंगे, उन सबके क्लिनिकल ट्रायल्स कराना कंपलसरी है, चाहे वो पेटेंट हो चाहे वो हमारे प्रोप्राइटरी वगैरह वाला हो। अब हमारा यहाँ पर थर्टी वन क्वेश्चन आता है डिफाइन हर्बल ड्रग इंडस्ट्री। तो देखो herbal drug industry basically simply क्या है कि ऐसी इंडस्ट्रीज है जिसके अंदर हमारी हर्बल मेडिसिन को बनाया जा रहा है, और इन दिस मतलब सिंपल बोल सकते हैं कि हर्ब जो मेडिसिनल प्लांट है हमारे वो एज अ रॉ मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं और इनके द्वारा हम डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट को बना रहे हैं जो हमारी मार्केट की डिमांड को पूरा कर रहे हैं। तो सिंपल है भाई, हर्बल ड्रग इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री जिसके अंदर हम हर्बल रॉ मटेरियल का यूज़ करके हर्बल मेडिसिन के द्वारा इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बना रहे हैं और मार्केट में यूज़ कर रहे हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारा च्यवनप्राश हो गया, स्पाइरुलिना हो गया, ये सब हमारी इन चीज़ों में बनती है। स्कोप इसके क्या हो जाते हैं, तो it is very fast growing sector, बहुत ज़्यादा फास्ट चल रही है इंटरनेशनल मार्केट में, और साथ में इसका आपको पता है भाई आयुर्वेद का बहुत ज़्यादा यूज़ है। तो ये सब आप बना बना के लिख सकते हो कि स्कोप तो आप हर चीज़ के बना के लिख के आ सकते हो, बस फायदे ही हैं, फायदे ही हैं, फायदे ही हैं, फायदे ही हैं। बाकी इसमें और कुछ फ्यूचर एस्पेक्ट बन के आते हैं, कुछ न्यू लीड्स हो गए, फाइटोकेमिस्ट्री हो गई, माइलोकुलर बायोलॉजी में यूज़ कर सकते हैं, प्लांट बायोटेक हो गया, मॉडर्न हर्बल फॉर्मुलेशन हो गया, न्यूट्रास्यूटिकल्स तो बहुत ही ज़्यादा यूज़ है, इन सब चीज़ों में आप इनका यूज़ यहाँ पे लिख सकते हो। अब यहाँ पर कई बार एक ही में क्वेश्चन बनता है कि list the plant based government research institute कौन कौन से है वो। तो यहाँ पर पहला हमारा आता है आई, आ, सॉरी आर्या वैद्यशाला, फिर आता है गुजरात आयुर्वेद यूनिवर्सिटी जामनगर में, फिर central council for research in Ayurveda and Siddha C C R S new Delhi में हमारा, फिर आता है national botanical research institute N V R I, ये हमारा लखनऊ में, ये सब आ गया। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे बनता है शेड्यूल टी के बारे में। तो आपने जीएमपी के बारे में सुना होगा, गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस। इसके अंदर बेसिकली क्या है, आपको जो कोई भी चीज़ें बनानी है आपको अच्छे से जो भी प्रेमिसेस हो गई, प्रेमिसेस कैसा है, स्पेसिफिकेशन कैसा है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है रिक्वायर्ड, और मशीन कैसे प्रेजेंट है, इक्विपमेंट कैसे है, इन सबको देखकर आपको जो है अच्छी खासी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस करनी होती है। तो यहाँ जो शेड्यूल टी है इसके तहत आपको आसू सिस्टम यानी कि जो आयुर्वेदिक सिद्धा यूनानी है इनके लिए जीएमपी के बारे में पढ़ना है, वो आपका शेड्यूल टी में आ जाएगा। यानी कि it is defined as a schedule of drug and cosmetic act and rules which represent the GMP good manufacturing practice of ASU system along with area, ये सारी चीज़ आ गई।
ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ये बेसिकली हमारा क्या करेगा, raw material in the manufacturing of, यहाँ पर सिंपल देखें quality and free from contamination, quality अच्छी हो, कॉन्टामिनेशन से फ्री हो, स्टैंडर्ड हमारा मेंटेन रहे और एक्सेप्टेबल क्वालिटी हो, वही क्वालिटी वाली सारी बातें आ जाती हैं। अब यहाँ पर एक लास्ट क्वेश्चन है, वो आप लोगों के लिए कमेंट करके बताना, देखते हैं कितने लोगों को पता है, क्योंकि ये ए के टी यू में आया था और इसके आने के चांस हो जाते हैं कि what is document required for schedule T. Schedule T के लिए आपको परमिशन लेनी है तो कौन कौन सी डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है, कमेंट करके आप अभी कभी इसका आंसर यहाँ पे बताओ। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताओ। इस वीडियो के लिए बहुत लोगों ने मेहनत किया, जस्सी वगैरह बहुत आ गया, तो आप कमेंट करके बताओ, लाइक करो और सारा कुछ कर दो। बाकी लास्ट वीडियो मिलते हैं आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। और आगे क्या करना है कमेंट करके अभी के अभी बता दो।